लगाएंगे। तो एक बार जयकारा लगा दीजिए श्री कृष्णा जी का, ताकि एनर्जी मिल जाए हमें भी। तो जय श्री कृष्णा सभी को।
जय श्री कृष्णा, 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 जय श्री कृष्णा,
जय श्री कृष्णा,
जय श्री कृष्णा,
जय श्री कृष्णा सर।
जय श्री कृष्णा जी, जय श्री कृष्णा।
हमको
आप कहते हो ना सर remedy सिखा दिया करो, सबसे अच्छी remedy है जय श्री कृष्णा, इससे बढ़िया remedy क्या होगी। <laughs> ठीक है, जगत गुरु को पकड़ लो भाई, तुम गुरु की तलाश में घूमते रहते हो, सर अब मुझे आप गुरु मिल गए। भैया मैं काहे का गुरु, ठीक है, मैं एक इंसान बन जाऊं वही काफी है, और आपको इंसान बना दूं वही काफी है। ठीक है, तो हम ना छोटे छोटे गुरुओं की तलाश में घूमते रहते हैं। अरे भैया सामने तुम्हें इतना बड़ा समुद्र वाला श्री कृष्णा जी नजर आ रहे हैं, जिनका कोई ना आदि है ना अंत है, उसको पकड़ो ना। अब मैं मुझे मेरे से भी बात करोगे, मैं मुझे गुरु बनाओगे या किसी और को बनाओगे, वो भी तो उन्हीं से लेकर देगा। तो अप्रोच उन वो रखो कि बड़ा चाहिए हमें, छोटा मत सोचो, हमें कृष्णा चाहिए, बात खत्म। अब कृष्णा के रास्ते में को जो जो मिलता चला जाए उसको गुरु बनाते रहो, उनसे आगे अप्रोच लगवाते रहो, कृष्णा जी को पकड़ लो। ठीक है, तो ऐसा करना चाहिए आपको। एम कृष्णा जी होने चाहिए आपका, कोई इंसान नहीं होना चाहिए। ठीक है, ठीक है, किसी इंसान के माध्यम से आपको कोई गुरु, किसी गुरु के माध्यम से आपको कोई परम गुरु मिल सकते हैं, कृष्णा जी मिल सकते हैं, वो अलग बात है, लेकिन मिशन होना चाहिए कृष्णा को पाना है। ठीक है जी, चलिए, तो जैसा कि आप सभी को पता है, हमारा दो दिन की क्लास थी Tarot की, और इस क्लास को आगे हम कंटिन्यू करेंगे क्योंकि सबके क्वेश्चन आंसर तो फिर भी नहीं हो पाएंगे। तो मैं जरा वहां से आ जाऊं अभी टूर से, तो उसके बाद फिर दो दिन की फिर क्लास रखेंगे, ओके, ताकि आपको पता लगे Tarot होता क्या है, Tarot कैसे काम करता है, वो सब चीजें आपको पता होनी चाहिए। तो आज का हमारा जो Tarot का सेशन है, मैं थोड़ा सा पहले कंटेंट आज पढ़ाना चाहूंगा हल्का सा, उसके बाद हम कंसल्टेशन की तरफ जाएंगे और बताएंगे आपको कि Tarot सीखना कितना इजी है, ओके, और Tarot के अंदर ज्योतिष, वास्तु और न्यूमरोलॉजी को हम कैसे लगा सकते हैं, कैसे यूज कर सकते हैं। आपको जो भी आता है और नहीं भी आता तो इसको यूज कैसे करना है मैं आपको कोर्स में सिखाता हूं। ठीक है, चलिए, ओके, हिस्ट्री क्या है टैरो की? जैसे बताया कि भाई टैरो आए कहाँ से हैं। ओके, वैसे तो बहुत सारी थ्योरीज हैं इसके पीछे कहाँ से है हिस्ट्री, लेकिन आज तक ये मिथ ही है कि टैरो नाम का जो शब्द है ये कहाँ से आया। ओके, और टैरो कहाँ से आया एग्जैक्ट, इसका क्या हिस्टोरिकल रेफरेंसेस मिलते हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। The most common theory go to ancient Egypt and Tao. Some believe that the form of tarot goes back to ancient China. Common myth is that the tarot was brought to Europe by the gypsies. तो ये आ, वैसे पहले था बिलीफ सिस्टम था लोगों का कि ये जो टैरो है ये प्राचीन चाइना से आए हैं। ओके, क्योंकि जो चाइना की संस्कृति है वो भी पाँच हजार साल पुरानी है और हमारी जो संस्कृति है वो दस हजार साल पुरानी है। तो सबसे जो प्राचीन हमारा जो आ, कहते कहते हैं ना एक वजूद है हमारा, सबसे हमारा सबसे पुराना है। उसके बाद चाइना की जो संस्कृति है वो भी बहुत पुरानी है। ओके, लेकिन जो common myth is that the tarot was brought to Europe by the gypsies. लेकिन एक कॉमन एक ये था, एक मिथ था कि जो जो कार्ड है ये यूरोप में जिप्सियन एक कम्युनिटी होती है उसके द्वारा ये कहीं से लाए गए। जैसे हमारे यहाँ हो ना, इंडिया में होते हैं बंजारे होते हैं, घूमते रहते हैं, ऐसे ही यूरोप के अंदर एक कम्युनिटी है जिप्सियन, तो ये घुमक्कड़ टाइप लोग हैं। तो ये ऐसा माना जाता है कि कहीं ना कहीं से ये जिप्सियन लोग इन Tarot Card को लेकर आए कहीं से। लेकिन जो उसका फर्स्ट हिस्टोरिकल रेफरेंस मिलता है, the first clear historical references say the card appeared in Europe around the fourteen century. तो फोर्टीन सेंचुरी में यूरोप के अंदर इन कार्ड का हिस्टोरिकल रेफरेंसेस मिलता है, लेकिन किस फॉर्म में मिलता है? As a game known as a tarocchi. एक तिरोची नाम का गेम है, उसके अंदर ये कार्ड के सिंबल्स या इस तरह के कार्ड्स पाए गए। All ancient civilization developed their own system of divination or fortune teller based on same symbolism and archetypes. तो बेसिकली आप देखिए जितनी भी प्राचीन सभ्यताएं हुई हैं, है ना, जितने भी प्राचीन कल्चर सभ्यताएं आप देखेंगे तो उन सभी में फ्यूचर में झांकने के लिए या फ्यूचर में क्या हो सकता है जानने के लिए सबके अपने अपने कोई सिस्टम हुआ करते थे। अगर मैं हिंदुस्तान की बात करूं तो यहाँ पर आप देखिए, जैसे आ, अगर आप पंजाब की तरफ जाएंगे तो वहां पर लाल किताब बहुत मशहूर है, और आप मिडल की तरफ हमारे तरफ जाएंगे आप आ, तो यहाँ पर आप समझेंगे कि वैदिक एस्ट्रोलॉजी ज़्यादा अच्छी चलती है। अगर आप साउथ में जाएंगे तो वहाँ भृगुनंदी नाड़ी को ज़्यादा यूज़ करते हैं वो लोग। पंचपक्षी सिस्टम है वो भी आप समझिए साउथ से आया हुआ है, ठीक है। तो हमारे हिंदुस्तान में कई तरह की चीज़ें हैं। जैसे अगर चाइना में अगर आप बात करते हैं तो चाइना की अगर बात करें तो चाइना में सारा सिर्फ आप सभी को पता है कि एक ही तरह की न्यूमरोलॉजी होती है, है ना, जिसको हम लो शू ग्रेड चाइनीज न्यूमरोलॉजी कहते हैं। लेकिन लो शू भी तीन तरह का सिस्टम है, लेकिन आपको पता ही नहीं है। एक है लोशु ईस्टर्न सिस्टम, एक है लोशु वेस्टर्न सिस्टम, एक है लोशु की सिस्टम। तो तीन सिस्टम है।
ये जो आप लोशु पढ़ते हैं, लेकिन अगर मैं पूछूं आपने लोशु कौन सा सिस्टम पढ़ा है, आप कहोगे सर तीन सिस्टम होता है, हमें तो पता ही नहीं है, और तीनों के कॉन्सेप्ट अलग है। ओके, और वो तो है ही नहीं है जो आप पढ़कर आए हो कि वन नंबर सूर्य, दो नंबर चंद्रमा, ये तो कहीं है ही नहीं है। ठीक है, उनकी ग्रिड भी थोड़ी अलग बनती है। तो ये पूछ लेना जिससे आप लोशु पढ़ कर आए थे, भाई ईस्टर्न सिस्टम पढ़ा रहे हो, वेस्टर्न पढ़ा रहे हो या की सिस्टम पढ़ा रहे हो लोशु का, उसको भी नहीं पता होगा। ठीक है, तो इसी तरह से हर सिविलाइजेशन के अंदर कुछ ना कुछ सिस्टम हुए हैं कुछ बताने के लिए। जैसे हमारे यहाँ पहले शकुन शास्त्र वो चलता था, शकुन है ना, कि जैसे बिल्ली रास्ता कट गई है ना, मतलब इस तरह के मिथ थे कि वेडनेसडे को इस दिशा की यात्रा नहीं करनी चाहिए, कोई लड़की पहली बार मायके आती है या लाना ले, लाना लेने के लिए जाना होता है तो इस डे नहीं जाना, इस बार फसलें कैसी होंगी, तो शकुन से कि कौन सा पक्षी दिखाई दिया है, वो घोंसले कब वो अपने पक्षियों बच्चों को लेकर उड़ गए हैं, इस तरह के शकुन शास्त्र से हम पहले भविष्यवाणी किया करते हैं, जो कि अब लुप्त होती जा रही है। ठीक है, तो इसी तरह से हर हर सिविलाइजेशन में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सिस्टम रहे हैं ये फ्यूचर को झांकने के लिए। अब Tarot Card भी एक एक ऐसी मोडालिटी है जिसमें आप देखेंगे कुछ पिक्चर्स बनी है, आर्किटाइप पिक्चर्स बनी है। इन पिक्चर्स को हम डिकोड कर कर यस यहीं से प्रेडिक्शन निकालते हैं। और कैसे निकालते हैं, कल हमने थोड़ा सा इस पे रोशनी डाली थी कि कैसे हम नंबर ऑफ कार्ड को यूज करते हुए कैसे प्रेडिक्ट कर सकते हैं चीजों को। ओके, नेक्स्ट आता है जी मीनिंग ऑफ टैरो। अब इसके अंदर बेसिकली स्पेलिंग होती है टैरो की T A R O T, tarot, लेकिन इसके अंदर टी साइलेंट रहता है हमेशा, इसको टैरो बोला जाता है, टी साइलेंट रहता है इसमें। ओके, अब मीनिंग ऑफ टैरो, टैरो का मीनिंग क्या है? बेसिकली जो टैरो शब्द है ये आज तक कोई नहीं जान पाया ये टैरो का शब्द आया कहां से, ये कोई शब्द ही नहीं है अपने आप में। ओके, ये किसी ना किसी शब्द का बिगड़ा हुआ रूप है। जैसे आप सभी को पता है कि आवर्स है ना, हम बोलते हैं ना गन कितने बजकर कितने मिनट हुए हैं, तो हम आवर्स में बात करते हैं। एक आवर सिक्सटी मिनट का होता है, लेकिन आपको पता है इस ये आवर्स नाम का जो इंग्लिश में शब्द है ये कोई शब्द ही नहीं है। ये हमारा एक हिंदू सिस्टम के अंदर एक शब्द होता है होरा, H O R A, होरा। होरा का अंग्रेजों ने नाम बिगाड़ कर उसको आवर्स कर दिया। ओके, और होरा से ही समझ में आता है कि क्यों संडे के बाद मंडे आता है, मंडे के बाद ट्यूसडे आता है, ट्यूसडे के बाद वेडनेसडे ही क्यों आता है। ये लॉजिक है इसका। सात प्लेनेट है आपके पास विजिबल और सात ही डेज है आपके पास। ठीक है, तो ये प्लेनेट की वजह से ये days Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday इस तरह से आते हैं। ठीक है, तो कभी रहेगा समझा देंगे आपको कि होरा होती क्या है और होरा से कैसे निकालते हैं कि संडे के बाद मंडे क्यों आता है, मंडे के बाद ट्यूसडे क्यों आता है। ओके, तो इसी तरह से टैरो का कोई शब्द का मीनिंग नहीं है, टैरो किसी शब्द का बिगड़ा हुआ रूप है। तो बहुत सारे सिस्टम मिलते हैं, जैसे हिब्रू सिस्टम है, एक बहुत प्राचीन सिस्टम है ये भी। इसमें तारो एक शब्द है जिसका मतलब है the divine law, law giver. Thoth Egyptian god है, गॉड का नाम, इजिप्शियन गॉड का नाम ताओ है, तो हो सकता है उसका टैरो कर दिया हो। फिर तारुश एक इजिप्शियन में एक और शब्द आता है तारुश, तो द रॉयल वे मतलब है उसका। टैरो, टारो आता है इजिप्शियन में, ठीक है। तो, तो इस, इस तरह से बड़ी सारे सिस्टम है, जैसे टॉरस एस्ट्रोलॉजी है ना, आपको पता है टॉरस एक साइन है, जोड़ी एक साइन ज्योतिष के अंदर, तो ज्योतिष वाले कहते हैं भाई शायद टॉरस का टैरो कर दिया हो। ओके, तो इस तरह से बड़ी सारी चीजें। तारू हिंदू शब्द है, तारू, तारू का मतलब भी कार्ड होता है। ओके, तो इस तरह की चीजें हैं यहाँ पर। तो हमें आज तक कोई डिकोड नहीं कर पाया टैरो एग्जैक्ट कहाँ से आया। इतना पक्का है कि ये किसी सिस्टम के किसी नाम का बिगड़ा हुआ रूप है। ओके, नेक्स्ट है advantage of tarot card reading, है ना। क्यों Tarot Card Reading सीखनी चाहिए, इसके क्या एडवांटेजेस हैं। तो सबसे पहले वो एडवांटेज बताता हूं जिस, जिसके, जिसकी वजह से ये सीखना बहुत जरूरी है। सबसे पहला इसका एडवांटेज ये है सीखने का कि इकलौती ऐसी मॉडलिटी है जिसमें कोई कैलकुलेशन नहीं होती। जैसे बहुत सारी आ, लोग आते हैं सर कैलकुलेशन बड़ा डर लगता है न्यूमरोलॉजी में या ज्योतिष में बड़ी लंबी लंबी कैलकुलेशन होती है, है ना। वास्तु आप करते हैं तो आपको डर लगता है सर डायरेक्शन कैसे निकाली जाएगी, थोड़ा टफ टास्क है, उसमें बार चार्ट कैसे बनाएंगे, है ना, इस तरह की चीजें होती हैं। तो सबसे पहली खास बात क्या है टैरो की, कि टैरो के अंदर कोई भी कैलकुलेशन नहीं है, खत्म। तो ये झंझट ही खत्म है कि भाई कोई कैलकुलेशन करनी। दूसरी सबसे बड़ी खास बात क्या है टैरो की, कि टैरो इकलौती ऐसी मॉडलिटी है जो कि सबसे जल्दी सीखी जा सकती है और इसको सीख कर आप दो पैसे की इनकम, अब दो पैसे मतलब वो तीस चालीस हजार से लेकर पांच लाख रुपए महीना तक, अब मर्जी आपकी है कि आप कितने डेडिकेशन सीख कर कितना कमाना चाहते हैं, वो आपके ऊपर बात है। मेरे स्टूडेंट कमा रहे हैं तीस से चालीस से लेकर पांच लाख रुपए महीना तक। ओके, तो दो पैसे की इनकम आप अपने घर में कंफर्ट जोन में उस चौबीस घंटे में से पांच सात दस घंटे काम कर कर, वो भी अपने कंफर्ट जोन में एसी में बैठकर कमा सकते हो। ओके, और आज की डेट में सबसे ज्यादा यूज की जाने वाली मॉडलिटी है मार्केट में, क्योंकि मैं इंजीनियर हूं, साइंस बैकग्राउंड से हूं, तो मैं रिसर्च करता रहता हूं, तो इसलिए आपको बता रहा हूं। आज की डेट में टैरो न्यूमरोलॉजी सबसे ज्यादा इन है, सबसे ज्यादा, क्योंकि हमारे देश में जैसा मोदी जी बोलते हैं कि यंग क्राउड सबसे ज्यादा है, और यंग क्राउड का जो अट्रैक्शन है आज की डेट में वो टैरो न्यूमरोलॉजी में ज्यादा है रादर देन ज्योतिष, है ना। यंग क्राउड है ना, बच्चे जरा फास्ट चीजें चाहते हैं, कुछ ग्लैमर चाहते हैं, तो tarot is a glamour, tarot एक ग्लैमर वर्ल्ड है।
ओके, तो इसलिए आपने देखा होगा एक ज्योतिषी बेचारा धोती कुर्ते में बैठा मिल जाएगा आप तुम्हें, लेकिन Tarot Card रीडर आपको हमेशा है ना वो चमक दमक, वो बिल्कुल है ना अप टू डेट, अच्छी वेल ड्रेस्ड और सब कुछ बढ़िया है ना, उसमें Tarot Card रीडर मिलता है आपको। ओके, तो यहाँ से ही समझ, समझ सकते हो कि ग्लैमर वर्ल्ड है, और आजकल की जनरेशन ग्लैमर वर्ल्ड की तरफ जल्दी अट्रैक्ट होती है। ओके, तो ये सबसे अच्छा है। तो कम, कम मतलब क्या हुआ कि कमर्शियल एंगल से ये सबसे अच्छी मोडालिटी है आज की डेट में, जो चाहता है कि मैं दो पैसे अच्छे घर बैठकर कमाऊं और जल्दी कमाना अगर आप चाहते हैं तो टैरो से आसान, टैरो से इजी, टैरो से जल्दी पैसा और किसी भी मोडालिटी में आप नहीं कमा सकते। ये था प्रैक्टिकल यूज कि टैरो क्यों सीखना चाहिए आपको। ओके, नेक्स्ट है जो दूसरी चीज बताते हैं, तो यहां पर लिखा है करेक्टर एनालिसिस। ये डेफिनेटली अगर आपको किसी का करेक्टर वैक्टर जानना है, करेक्टर मतलब गुड और बैड करेक्टर से नहीं है, उसके नेचर, बिहेवियर, काइंड ऑफ जानना है किसी इंसान को आप, तो अगर आप ज्योतिष से किसी को जानेंगे तो पूरी ज्योतिष की नॉलेज होनी चाहिए आपको, तभी आप जान पाएंगे। न्यूमरोलॉजी के अंदर नंबर्स की नॉलेज होनी चाहिए, और वो भी एक टफ टास्क है, not easy. तो यहाँ पर आप कार्ड के माध्यम से किसी कोई भी करेक्टर को एनालाइज कर सकते हो, उसको एट प्रेजेंट कौन सी एनर्जी से वो डील कर रहा है, किस तरह का नेचर बिहेवियर उसका होगा, क्या लाइक डिसलाइक उसकी हो सकते हैं, कार्ड से आसानी से बताया जा सकता है। फिर है glimpses of future. Yes obviously लोग आते हैं फ्यूचर जानने के लिए, तो नियर फ्यूचर में क्या हो सकता है तो ये जानना चाहते हैं तो डेफिनेटली टैरो आपकी बहुत अच्छा हेल्प कर सकते हैं। फिर सॉल्यूशन ऑफ इमीडिएट डिलेमास, है ना, कई बार क्या होता है कि मान लीजिए बहुत सारे लोग आपके पास जब आप ऐप में काम करेंगे तो ऐसे आएंगे कि रोज आपसे प्रश्न पूछेंगे, ठीक है, कि सामने वाले की करंट फीलिंग क्या है, ऐसे पूछते हैं ना कि सर उसकी करंट फीलिंग क्या है, वो मेरे बारे में क्या सोच रही है, है ना, वो मेरे से प्यार करती नहीं करती, क्या उसका कॉल आएगा। अब इन सब इस तरह के क्वेश्चंस के आंसर आप ज्योतिष इस लेवल पे नहीं निकाल सकते। मतलब ज्योतिष निकालने के लिए आपको ना कम से कम दस साल से ऊपर की प्रैक्टिस आपकी होनी चाहिए, तब जाके इन क्वेश्चंस के आंसर आप ज्योतिष से निकालने की काबिल बनने लायक शायद हो जाए दस साल बाद। लेकिन टैरो की, टैरो का मजा ही यही है कि आप हर घंटे की प्रेडिक्शन कर सकते हो किसी की, लेकिन ज्योतिष से नहीं कर सकते कि ज्योतिष में ना तो कुंडली बदलेगी, ना उसकी दशाएं बदलेगी, ना योग बदलेगा, बदलेगा क्या फिर, ठीक है। तो वहां से बड़ा मुश्किल है, वहां पर प्रश्न कुंडली लगानी पड़ेगी आपको, तो थोड़ा टफ टास्क है। तो कि इस तरह के क्वेश्चन आंसर मार्केट में बहुत ज्यादा पूछे जा रहे हैं कि वो मानेगी नहीं मानेगी, उसका कॉल आएगा नहीं आएगा, वो मेरे बारे में क्या सोच रही है, उसकी करंट फीलिंग क्या है, मैं उसे चाहता हूँ, क्या वो मुझे चाहती है, क्या वो जिसको चाहती है, क्या वो उसको चाहता है, वो छोड़ के मेरे पास आएगा। मतलब इस तरह की क्वेश्चन आंसर आप टैरो से बहुत अच्छे से जान सकते हो और उनका सॉल्यूशन भी दे सकते हो, ठीक है। कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप इमीडिएट डिलेमास कि में इंसान जो है वो किस डिलेमा के अंदर है, उसका इंस्टेंट सॉल्यूशन क्या देना, डेफिनेटली आप कार्ड के माध्यम से दे सकते हैं। नेक्स्ट है नीचे के दो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हेल्पिंग इन मेडिटेशन। तो एक बात सभी आप जान लीजिए, कि जो भी हम प्रिडिक्शन करते हैं कभी भी कैलकुलेशन से प्रेडिक्शन नहीं होती, ये ध्यान रख लेना। और ये मेरा मानना है, और जो ये मैं जो पिछले पांच साल से बोलता रहा हूं आपको ऑनलाइन, ये सभी लोग अभी इस बात को मानने लगे कि कैलकुलेशन से प्रेडिक्शन इस ज्योतिष वर्ल्ड में या ऑकल्ट वर्ल्ड में नहीं हो सकती, कभी कभी भी नहीं हो सकती। अगर ऐसा होता तो सोचिए कोई ना कोई सॉफ्टवेयर अब तक बन चुका होता जो कैलकुलेशन कर सकता था। कैलकुलेट आपको पता है ना, गूगल पे कुछ भी लिखो, कितने बड़े बड़े सॉफ्टवेयर हैं उनके पास कि आप एक शब्द लिखो उसके हजारों लाखों वेबसाइट हैं सामने आ जाते हैं एक बार। तो कितनी बड़ी कैलकुलेशन कर सकता है सिस्टम, कंप्यूटर। लेकिन आज तक कोई किसी भी मोडालिटी में प्रेडिक्शन करने के लिए सॉफ्टवेयर नहीं बना है। अब लोग कह रहे हैं सर वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गया है, वो भी कारगर नहीं होगा इस मामले में, तो नहीं होगा, ठीक है, ऑकल्ट में नहीं होगा, बाकी कहीं भी हो जाएगा, ऑकल्ट में नहीं हो सकता। ऑकल्ट में मतलब नहीं हो सकता वो, ये ध्यान रखना, क्योंकि यहां पर इंट्यूशन चलती है आपकी, और जो मशीन सोच सकती, जो इंसान सोच सकता है वो मशीन नहीं सोच सकती। मशीन कैलकुलेशन कर सकती है, लेकिन इतनी इंटेलिजेंट मशीन कभी नहीं हो सकती जो इंसान को ओवरकम कर दे, ये ध्यान रखें। तो इसका मतलब क्या है कि हमारे पास एक इंट्यूटिव पावर भी होनी चाहिए ऑकल्ट में जब हम काम कर रहे हैं। और आप बोलेंगे सर मेरे पास नहीं है तो इंट्यूटिव पावर, तो क्या करें? Meditation. Meditation is the best tool to increase your intuition power. अगर आपको अपनी इंट्यूशन डेवलप करनी है, बढ़ाना है, तो मेडिटेशन से बढ़िया टूल नहीं है। और टैरो की सबसे खास बात यह है कि टैरो करते करते आपकी मेडिटेशन अपने आप ही स्ट्रांग हो जाती है, आपकी इंट्यूशन अपने आप ही बढ़ जाएगी। सोचो, इसलिए मैं कहता हूं अगर आप कोई भी मोडालिटी में काम कर रहे हैं, है ना, कोई भी ज्योतिष कर रहे हैं, न्यूमरोलॉजी कर रहे हैं, वास्तु कर रहे हैं, लाल किताब कर रहे हैं, टैरो जिस दिन आपने शुरू कर दिया, आप देखना आपकी प्रेडिक्शन बाकी मोडालिटी में अपना ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। ठीक है, कभी कैलकुलेशन प्रेडिक्शन नहीं होती। नो डाउट कैलकुलेशन हेल्प करते हैं प्रेडिक्शन करने में, लेकिन एट the last आपकी इंट्यूशन लगती है। ओके, और ये Tarot Card करते करते आपकी इंट्यूशन अपने आप ऑटोमेटिकली डेवलप होनी शुरू हो जाती है, तो मजा आता है आपको काम करके। और मैं तो जब कभी फंस जाता हूँ वास्तु के अंदर, ज्योतिष के अंदर, तो मैं टैरो की हेल्प ले लेता हूँ। तो ये भी आप कर सकते हैं। फिर जो सिस्टम आप पढ़ने वाले हैं वो है Rider Waite. Rider Waite deck is easiest to work with, easy to teach and easy to learn. तो उनको सीखना सिखाना बहुत ईजी है। It is a creation of combined efforts of author Edward Waite and Pamela Colman Smith. तो ये दो लोगों के कंबाइंड एफर्ट्स थे, Edward Waite and Pamela Colman Smith. तो दो लोगों ने इनको डिजाइन किया और उसी के नाम पर ये जो एडवर्ड वेट था, इसी के नाम से Rider Waite ये Tarot डेक का नाम रखा गया। ओके, ताकि थोड़ा सा आपको एटलीस्ट बैकग्राउंड पता हो कि क्या है क्या नहीं है। तो टोटल जो Rider Waite Tarot डेक है वो टोटल 78 कार्ड्स होते हैं। इन 78 कार्ड्स को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, है ना। यहाँ पर 22 कार्ड जो है उसको मेजर कार्ड बोलते हैं और 56 कार्ड को माइनर कार्ड बोलते हैं। तो जो माइनर कार्ड है 56 कार्ड, उनको अगेन चार पार्ट में डिवाइड किया गया है, जिसमें 14 कार्ड एक सेट में हम रखते हैं और उनके नाम है, है ना। उनके नाम है पेंटाकल, cup, wands and sword. तो हर एक सेट के अंदर हमारे चौदह कार्ड हैं, फोर्टीन कार्ड हैं, और इनके कुछ मतलब है, है ना। Pentacle, cup, wands and sword. Pentacle मतलब सिक्के, कप का मतलब होता है एक प्याला, कंटेनर, वांस का मतलब है छड़ी, एक स्टिक, और सोर्ड का मतलब है तलवारें। और ये चार जो आ, सूट है हमारे, या सेट बोल लीजिए आप, ये चार जो हमारे एलिमेंट होते हैं, है ना, जिन पांच एलिमेंट से पूरा ब्रह्मांड बना है, जो पांच एलिमेंट से पूरा वास्तु जो बेस है पूरा, या फेंगशुई बेस है पूरा पांच एलिमेंट पर, तो ये चार एलिमेंट चार सूट्स को रिप्रेजेंट करते हैं। Pentacle is earth element, cup is water element, wands is fire element and swords is air element. तो यहाँ पर वास्तु भी लगता है और यहाँ पर ज्योतिष भी लगाएंगे और इन Tarot Card में हम न्यूमरोलॉजी भी लगाएंगे। अब आप बोल सकते हो सर ये तो हमें आता नहीं, नहीं आता तो मैं सिखाऊंगा ना। तो यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं आता तब भी आप कर सकते हो, क्योंकि जितनी न्यूमरोलॉजी, जितनी वास्तु, जितनी ज्योतिष की यहाँ पर जरूरत पड़ने वाली है वो आपको कोर्स में सिखाया जाएगा। ठीक है, तो चिंता की कोई बात नहीं, लेकिन डेफिनेटली मजा आएगा आपको काम कर कर हमारे साथ, क्योंकि ये बहुत यूनिक मॉडलिटी है और इस यूनिक मॉडलिटी को हमने वास्तु, ज्योतिष और Tarot में लगाया है। और आपसे मैंने इस बैच में भी एक दो चीज़ें नहीं डाली थी और नेक्स्ट बैच में दो तीन चीज़ें और मैं नहीं डालने वाला हूँ। ठीक है, तो हो सकता है आने वाले टाइम के अंदर हम इसको, इसका बिल्कुल सिनेरियो ही चेंज कर दें Tarot का, इसको उस लेवल पे लेके चले जाएंगे कि ये कंपलसरी हो जाएगी कि आप कुछ भी करें Tarot साथ लेके चलेंगे आप। जैसे मैं करता हूं, मैं वास्तु भी करता हूं, Tarot मेरे साथ होते हैं, है ना। दो चीज मेरे साथ हमेशा रहती है, Tarot और मेरा डाउजर। ये दो ऐसी मोडालिटी हैं कि मैं वास्तु करने जाता हूं तो उसमें यूज करता हूं, न्यूमरोलॉजी करता हूं तो उसमें यूज करता हूं, लाल किताब की कुछ चीजें निकालनी है तो उसमें यूज किया जाता है, ज्योतिष में तो मैं करता ही करता हूँ। ठीक है, चक्राज हीलिंग करनी है तो किसी का चक्रा क्या वीक है, क्यों वीक हुआ, वो क्या करना चाहिए, तो भी मैं Tarot Card से कर लेता हूँ या डाउजर से कर लेते हैं। ठीक है, तो आप ये सारी चीजें आप भी सीख सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। चलिए अब थोड़ा आगे की तरफ चलते हैं हम। गोल्डन रूल, मैं थोड़ा सा गोल्डन रूल बताता हूं, फिर आज का हमारा जो कंसल्टेशन है वो स्टार्ट करेंगे। ओके, तो one picture is worth thousand words. तो जो Tarot की एक पिक्चर है ना, जैसे आप देख रहे हैं, कोई भी पिक्चर आप देख रहे हैं, मान लीजिए आपकी यही पिक्चर है, इस पिक्चर के हजार नहीं हजारों मीनिंग है। सोचो, हजारों मीनिंग हो सकते हैं इस कार्ड के। जिस तरह से एक पेंटिंग को देखकर आप हजार लोगों से कुछ पूछो तो हजार लोग हजार चीजें बोल रहे होंगे ना। कोई पेंटिंग दिखाओ, कुछ भी दिखाओ किसी को, तो वहां पर हजार लोगों को अगर दिखाएंगे तो हजार लोग हजार एंगल से उसको देख रहे हैं। इसलिए मिस्टिकल कार्ड है, इसलिए मैजिकल कार्ड है, इसलिए ऑकल्ट के कार्ड है। ठीक है, यहाँ पर जितनी बार आप टैरो करेंगे, है ना, लोग तो ऐसे ऐसे लोग को मैं जानता हूँ जो तीस तीस चालीस चालीस साल से टैरो कर रहे हैं, वो कहते हैं आज तक भी हम इन Tarot Card को पूरा डिकोड नहीं कर पाए हैं। और पता नहीं वो सिखाने वाले आपको क्या क्या कह के सिखाते हैं, भगवान मालिक हैं जी। चार, इस कार्ड के चार मीनिंग है, ये रट लीजिए बस, जब ये कार्ड आएगा तो आपने यही बोलना है। अरे भैया हजारों मीनिंग है इन कार्ड के, ठीक है, आज तक कोई पूरे डिकोड नहीं कर पाया और आप कह रहे हो कि इस कार्ड के जरिए चार मीनिंग रट लो, जब भी ये कार्ड आएगा यही बोलना है, तो जिंदगी भर लगे रहना, टैरो नहीं सीख पाओगे। इसलिए परेशान रहते हो आप सभी कि सर दो साल से टैरो कर रहे हैं, कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, सर मजा ही नहीं आ रहा, प्रेडिक्शन नहीं आ रही सही, इसलिए नहीं आ रही ना, सिखा सीखा गलत है आप, ठीक है। तो एक कार्ड के हजारों मतलब हैं। ठीक।
हाँ जी, सॉरी एक कॉल आ गई थी इमरजेंसी की। ओके, तो एक कार्ड के हजारों मतलब हैं, आप सोचिए आप। Okay, the only thing constant in life is change. अब यहां से ये भी समझ लेना, कुछ Tarot Card रीडर ये ऐसा बोलते हैं कि सर अगर किसी ने ऐसा पूछ लिया कि ये क्वेश्चन वो दस बार पूछने आ रहा है, और कभी-कभी ऐसा होता है कि आ, हर बार कार्ड कुछ अलग आएंगे और फिर रीडिंग बदल जाएगी। यस, डेफिनेटली बदल सकती है, क्योंकि लाइफ में एक ही चीज कांस्टेंट है, that is changes. हर वक्त हर चीज बदल रही है। Okay, nothing is constant in this life. क्या कांस्टेंट है? कुछ भी कांस्टेंट नहीं है। हम हर वक्त हर चीज बदल रही है, नेचर बदल रही है, टाइम बदल रहा है, चंद्रमा की मूवमेंट बदल रही है, वक्त बदल रहा है, तो रीडिंग भी बदल सकती है। लेकिन कब बदलती है कब नहीं बदलती है, ये बहुत लॉजिक के साथ मैं आपको कोर्स में बताने वाला हूं, क्योंकि अगर ये नहीं पता लगा ना आपको तो फंस जाओगे किस दिन। कोई क्लाइंट फंसा लेगा आपको। क्लाइंट अगर पूछ ले कि भाई कल मैं मैंने कार्ड निकलवाए थे, कल तो बोला था आपने तुम्हारी शादी हो जाएगी इस लड़की से, अब तुम बोल रहे हो नहीं होगी, है ना? या तुमने कोई भी ऐसी प्रेडिक्शन की है और कल अगले दिन कार्ड तुम बिल्कुल अपोजिट कह रहे हो, तो आपको पता होना चाहिए कि ऐसा क्यों होता है या ऐसा कब होता है। ठीक है, तो ये आपको कोर्स में सिखाऊंगा मैं आपको। हम देखिए, हमारे कोर्स की सबसे खास बात यह है कि मैं आपको साइंटिफिक लेवल तक सिखाता हूं चीजें, कि ये चीजें हो रही हैं तो क्यों हो रही हैं, इसके पीछे क्या लॉजिक है। कुछ तो लॉजिक होगा ना, ऐसा तो नहीं कुछ भी हम बोलते हैं रैंडमली, हर चीज के पीछे कोई ना कोई लॉजिक होता है। ओके, तो यहां पर मैं आपको साइंटिफिक तरीके से बढ़ाने वाला हूं ये सब चीजें। Tarot card reader reading is an art and you are the artist. यार डेफिनेटली Tarot Card सीखने के लिए आपको एक आर्टिस्टिक की नजर से सीखना पड़ेगा, आपको एक आर्टिस्ट बनना पड़ेगा, तब जाकर आप कार्ड को डिकोड कर पाओगे। ठीक है, तो यस, मैं आपको आर्टिस्ट बनाऊंगा कि कैसे इन कार्ड को डिकोड करना है। An open mind is must for learning the tarot, read the tarot card. Yes, आपको जो ओपन माइंड के साथ बैठना पड़ेगा, है ना। ये लोग बच्चे बहुत सारी गलतियां करते हैं, अब आपकी भी गलती नहीं है, आप जिस मेंटोर से सीखते आ आते हैं पता नहीं उसने किससे सीखा है, कहाँ से मिथ क्रिएट हो गया कि भाई ये कार्ड है, इस कार्ड के चार मीनिंग है, रट लीजिए बस, जब भी ये कार्ड आएगा रीडिंग के अंदर तो आपने ऐसा ही बोलना है। ऐसा नहीं होता। सिखाने के लिए हम बोलते हैं कि नेगेटिव कार्ड है, पॉजिटिव कार्ड है, क्योंकि सिखाना होता है ना अभी फिलहाल स्टार्टिंग में। लेकिन जब हम रीडिंग करते हैं तो हमारे लिए ना तो कार्ड नेगेटिव होता कोई, ना पॉजिटिव होता। नेगेटिव कार्ड से भी पॉजिटिव आंसर आ सकते हैं और पॉजिटिव कार्ड से भी नेगेटिव आंसर दिए जा सकते हैं। तो ये कब देने हैं, कैसे काम करता है, क्या साइकोलॉजी है कार्ड के पीछे, ये सब बताया जाएगा आपको। Anxiety and agitation are obstruction to reading. Yes definitely, क्योंकि आप देखिए जैसे कि मैंने बोला कि रीडिंग कहां से आती है, रीडिंग आती है आपके इंट्यूशन से। और इंट्यूशन का मेन कारक प्लान कौन है? That is चंद्रमा, मून। और मून आपके मन का भी कारक है। तो जिस दिन आपका मन थोड़ा होता है ना कि भाई आज एंजाइटी या थोड़ा डिप्रेशन आ, थोड़ा मन फिकल माइंडेड सा हो रखा है, तो उस दिन आपने रीडिंग नहीं करनी। ठीक है, मैं सिखा रहा हूं, बाकी मर्जी आपकी है, करेंगे तो रीडिंग सही नहीं आएगी उस दिन। ओके, क्योंकि जो रीडिंग को पकड़ने वाला प्लान है वही आज आपका वीक चल रहा है। और इवन तक कि मैं हर क्लास में अपने कोर्स के अंदर ये भी बताता हूं आपको कब रीडिंग करनी है एज पर your लगन चार्ट। अपनी कुंडली के अनुसार आपने किस दिन आपकी रीडिंग अच्छी जाएगी, किस दिन आपकी रीडिंग नहीं जाएगी, और उस दिन में पर्टिकुलर किस घंटे में आप अपनी रीडिंग करेंगे तो प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी, रीडिंग अच्छी जाए। तो ये भी आपको बता देता हूं, सिखा देता हूं। It is clear to hear the voice of the card if mind is clear while shuffling. Yes, definitely. तो इस सिखाएंगे आपको शफलिंग क्यों की जाती है। मतलब मैं दावा करता हूं जो मेरे से नहीं पढ़ा होगा है ना, उसमें से 99% लोगों को ये नहीं पता कि हम शफलिंग करते क्यों हैं। ये ही नहीं पता आपको शफलिंग क्यों की जाती है। ठीक है, तो शफलिंग करने का कुछ मतलब है। शफलिंग करते वक्त क्वेश्चन पूछा जाता है, क्यों पूछा जाता है शफलिंग करते वक्त, शफलिंग की क्या अहमियत है, बहुत ज्यादा अहमियत है शफलिंग की। ओके, तो एक कोर्स में आपको सिखाऊंगा मैं आपको। The reader and querent should first clear their mind. आप समझिए बात को, जब तक रीडर और कोरेंट, कोरेंट का मतलब है प्रश्न पूछने वाला और रीडर का मतलब है जो रीडिंग कर रहा है, तो जब तक ये दोनों क्लियर नहीं होंगे अपने सब्जेक्ट को लेकर कि भाई टैरो एक डिवाइन साइंस है, ये काम करती है, जब तक तब तक रीडिंग सही नहीं आएगी। अब मैं तो ये तो मान ही सकता हूं जो काम कर रहा है उसको तो फेथ होगा कार्ड के अंदर, लेकिन जो पूछने आया है अगर उसका भी फेथ नहीं है तो रीडिंग सही नहीं आएगी, ये भी ध्यान रखें। When one is relaxed energy tends to flow quickly. तो जब दोनों रिलैक्स होते हैं या जो रीडर है वो रिलैक्स फॉर्म में होता है, नेक नीयत से रीडिंग करता है, तो एनर्जी का फ्लो बढ़ जाता है। और फिर देखिए क्या मस्त मस्त रीडिंग आती है। और जब आप उस रीडिंग को एनालाइज करते हो कॉन्शियस माइंड से, तो आप कहते हैं यार मैंने ऐसा कैसे बता दिया। ओके, ये सब चीजें होती हैं आप सभी के साथ, तो ये सब चीजें हैं, ये आपको थोड़ा समझना पड़ेगा। ओके, ठीक है। अभी किसी का मैसेज आया सर कोर्स कंटेंट थोड़ा एक बार दिखा दीजिए। चलो मैं वो भी एक बार फटाफट फटाफट आपको दिखा देता हूँ और फिर हम सिर्फ सीधा कंसल्टेशन की तरफ जाएंगे। वैसे तो दिखाने की जरूरत नहीं भी है क्योंकि हमारा बेसिक से एडवांस कंप्लीट कोर्स है, तो जब बोल ही दिया कि कंप्लीट कोर्स है तो फिर मतलब इसमें कोई बात रह नहीं जाती है। पर फिर भी चलो, कुछ बच्चों के मुझे अभी चैट बॉक्स में मैसेज आए हैं, मैं दिखा देते हैं।
तो सबसे पहले यहाँ पर meaning of 78 tarot card, तो यहाँ पर जो 78 जो टोटल कार्ड है हमारे, उनके मीनिंग आपको बताए जाएंगे कि इनको कैसे डिकोड करना है। और मैं ये नहीं बता सिखाता सिर्फ चार मीनिंग है इसको रट लेना, मैं आपको कार्ड को कैसे डिकोड करना है ये सिखा दूंगा, जिंदगी के बाद डिकोड करते रहना, ठीक है। तो हमारे जो 22 मेजर कार्ड हैं, 56 माइनर कार्ड हैं, तो मेजर के क्या मतलब है, माइनर के क्या मतलब है, यहाँ पर pentacle, cup, wands and swords, इनको कैसे डिकोड किया जाता है, तो ये हम ये सब सीखने वाले हैं। पेजेस कार्ड होते हैं तो इनको कैसे डिकोड करना है, क्या मीनिंग है इनके। तो पहले 78 कार्ड हम इनको डिकोड करेंगे अच्छे से, ओके। फिर बेसिक ऑफ Tarot रीडिंग, जैसे मैंने थोड़ा इंट्रोडक्शन बताया, मीनिंग ऑफ Tarot, एडवांटेज बताया आपको, Tarot डेक कितने तरह के होते हैं, हिस्ट्री क्या है Tarot की, थोड़ी मैंने बता दी है। मेन चैप्टर है यहाँ पर साइकोलॉजी ऑफ Tarot और how the tarot card works. तो Tarot की क्या साइकोलॉजी है, किस कंसेप्ट पर ये Tarot कार्ड काम करते हैं, और ये 99% स्टूडेंट को नहीं पता होते, ये भी दावा है मेरा। और जब तक ये नहीं पता होगा ना तो अच्छे Tarot कार्ड आप बन ही नहीं सकते, क्योंकि आपको ये नहीं पता ये सारी चीजें काम कैसे कर रही हैं, और आप उसको कह रहे हैं मैं मास्टर हूं, Tarot मास्टर, ठीक है, नहीं बन पाओगे कभी भी, आपको ये डर रहेगा क्योंकि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है। How the tarot card work, tarot card किस, कौन सी साइकोलॉजी, किस कॉन्सेप्ट पे काम करते हैं। फिर tarot, preliminary of tarot card reading, how to prepare yourself, अपने आप को प्रिपेयर कैसे करना है, वास्तु Tarot रीडिंग, जिस जगह आप कर रहे हैं वहां का वास्तु का एनवायरनमेंट कैसे आपने सेट करना है। फिर शफलिंग ऑफ कार्ड, शफलिंग कैसे करनी है और शफलिंग के मीनिंग क्या होते हैं। फिर कटिंग ऑफ कार्ड, ये कब करना चाहिए कब नहीं करना चाहिए। फिर technique of tarot card reading, तो आपको one card spread, two card spread, मतलब एक कार्ड से रीडिंग, दो कार्ड से रीडिंग, तीन कार्ड से रीडिंग, चार से, पांच से, दस से, बारह से, छत्तीस से, है ना, आप तो थर्टी सिक्स कार्ड तक रीडिंग कर सकते हैं। तो हम बता दूंगा आपको, आप जिंदगी भर, मैं आपको स्प्रेड बनाना सिखा देता हूं, ठीक है। एक बार आपको स्प्रेड बनाना आ गया ना तो जिंदगी भर आप अपने अपने स्प्रेड खुद बनाना सीख जाते हो, और उन स्प्रेड में आप एक कार्ड से लेकर थर्टी सिक्स कार्ड तक यूज कर सकते हो, सोचो। फिर एडवांस कुछ टेक्निक होती है, थ्री कार्ड स्प्रेड से येस और नो कैसे लेना है, हॉर्स शू स्प्रेड होता है, वन ईयर स्प्रेड है, रिलेशनशिप स्प्रेड है, सेवन चक्रा स्प्रेड है, और स्प्रेड कैसे बनाए जाते हैं वो आपको सिखा दिए जाएंगे। फिर टाइमिंग ऑफ इवेंट्स, तो यहाँ पर हम आपको न्यूमरोलॉजी का यूज बताएंगे, कैसे जो Tarot में न्यूमरोलॉजी का यूज होता है, वन, वन से लेकर नाइन तक नंबर के मीनिंग यहाँ सिखाए जाएंगे, और इन नंबर्स को कैसे यहाँ पर Tarot में अप्लाई करना है और कैसे इनकी हेल्प से प्रिडिक्शन करनी है वो आपको सिखाया जाएगा। फिर Tarot एंड एस्ट्रोलॉजी, तो थोड़ा सा यहाँ ज्योतिष के बारे में बातें होंगी। फिर यहाँ पर एक स्प्रेड बनता है, होरोस्कोप स्प्रेड, वो आपको सिखाया जाएगा। होरारी स्प्रेड कि प्रश्न कुंडली कैसे बनाएंगे आप, और इसी को मैं थोड़ा सा और इनहेंस करूंगा इस बैच के अंदर, कुछ चीजें नहीं डाली जाएंगी इसमें जो अब तक मैंने नहीं सिखाई है। इस बार भी मैंने एक दो चीजें नहीं डाली थी, और अगली बार फिर दो तीन चीजें और नहीं डाली जाएंगी इसमें। अब चिंता की बात नहीं है, ये मैं सोचना है मुझे ज्योतिष नहीं आता तो मैं सीख नहीं सकता, सिखाएंगे आपको।
फिर टैरो एंड पामिस्ट्री की पामिस्ट्री का क्या यूज है टैरो के अंदर, फिर टैरो एंड द मेडिटेशन कि व्हाट इज मेडिटेशन क्या होती है और टैरो से मेडिटेशन कैसे करना है, और अपनी किसी भी लाइफ के पर्पस को कैसे हम मैनिफेस्टेशन कर सकते हैं with the help of tarot through meditation. Meditation step by step कैसे करनी है वो आपको सिखाया जाएगा। फिर tarot and the crystal magic, तो टैरो से साथ कैसे हम क्रिस्टल को लिंक अप करेंगे, कौन सा कार्ड कौन से क्रिस्टल को रिप्रेजेंट करता है, कैसे हम वहां से remedy क्रिएट करेंगे क्रिस्टल की, वो सिखाया जाएगा आपको। फिर है यहाँ पर क्रिस्टल एम्पावरमेंट कैसे करनी है, ओके, क्रिस्टल को क्लीन कैसे करना है, क्रिस्टल को चार्ज कैसे करना है। फिर टैरेट मैजिक, कौन सी कैंडल जलानी है, क्या स्पेल्स बोलने हैं। तो लोग इसके अलग से पैसे लेते हैं आपके, जी हम कैंडल में स्पेल भी सिखाएंगे, टैरो में ये करेंगे, सब पार्ट ऑफ द कोर्स है। Last but not the least वो है रिवर्स कार्ड, तो रिवर्स कार्ड भी आपको पढ़ाए जाएंगे। तो मतलब कंप्लीट पैकेज है, इसमें किसी को कोई सोचने की जरूरत नहीं है। इतना भी कर लिया ना तो जिंदगी भर टैरो करते रहोगे, ठीक है। चलिए, तो ये था हमारा टैरो का कोर्स, और अब हमारी जर्नी स्टार्ट होती है कंसल्टेशन की। उससे पहले अगर कोई एक, एक दो क्वेश्चन पूछना चाहता है तो पूछ लीजिए, फिर हम कंसल्टेशन स्टार्ट करेंगे। और अभी कोई हैंड रेज ना करे, मतलब जिसने क्वेश्चन पूछना है वो हैंड रेज कर ले, वैसे कोई ना करे। अभी जनरल क्वेश्चन पूछना है, अभी कोर्स के बारे में सिर्फ। अभी रीडिंग के लिए पूछना है तो जब मैं बोलूंगा तब हैंड रेज करना, ताकि मैं पहले कंसल्टेंट को बुला लूं अपने, कौन कौन है आज यहाँ पर, उसके बाद फिर कंसल्टेशन स्टार्ट करेंगे। Okay okay, Kanchan modern monk, yes, हाँ जी बोलिए। जो भी क्वेश्चन पूछे प्लीज अपना कैमरा भी ऑन करें।
सर अ, मुझे ये सर मुझे ये पूछना था कि अ, आप जो इसमें और भी कार्ड्स आते हैं ना, मून कार्ड, ओशोजन कार्ड और ये मतलब कई डेक्स आते हैं, तो सबके बारे में भी बता।
हाँ जी बोलिए। हाँ जी। नहीं मैडम, ऐसा ऐसा जुल्म ना करो मैडम, मुझे ही बच्चे पालने हैं अपने। एक ही कोर्स में सारा नहीं सिखाया जा सकता, ना ही आप सीख सकते हैं। ये सारे कोर्स अलग अलग होते हैं, लेकिन आपकी आपको अगर Tarot Card की जर्नी स्टार्ट करनी है तो हमेशा Rider Waite Tarot डेक से ही होती है, ठीक है। तो आपको पहले अगर एमडी करनी है ना, किसी चीज में पीएचडी करनी है, तो उसकी पहले ग्रेजुएशन करनी पड़ेगी आपको, ठीक है। तो ये ग्रेजुएशन हो रही है, उसके बाद तो फिर ओशोजन कार्ड है, एंजलिक कार्ड है, आकाशिक कार्ड है, कुछ भी सीखो, और नहीं भी सीखोगे तब भी जीवन चल जाएगा, ऐसा नहीं कि नहीं चल सकता। लेकिन अगर आपने बहुत और अच्छा करना है और टैरो के बारे में और नई नई चीज जाननी है, तो यस डेफिनेटली बहुत तरह के Tarot Card आते हैं, वो सीखिएगा आगे, आप आगे।
तो उसके लिए रीडिंग सीखनी पड़ेगी ना उसकी भी।
एक बार आपको अगर Rider Waite Tarot डेक आ गए, बेसिकली कंसेप्ट सबका सेम होता है, थोड़ी थोड़ी चीजें कार्ड के मीनिंग कुछ अलग होते हैं, लेकिन कार्ड को डिकोड करना तो आ ही जाता है ना आपको।
ओके। तो जैसे कि ये उसमें कैंडल, उसमें कैंडल रीडिंग भी बताते हैं कोई कोई Tarot Card का हमने देखा है कैंडल रीडिंग, स्मोक रीडिंग।
मतलब बेसिक चीज तो आ ही जाएगी आपको। मैडम ऐसी कोई रीडिंग नहीं होती है, मैं यही सब सिखा दूंगा आपको कि कैंडल रीडिंग क्या होती है, स्विच वर्ड क्या बोल जाते हैं, कौन सी कैंडल जलानी है, क्या क्या स्पेल्स बोलने हैं, सब इसी में आ जाता है। कोई नया कोर्स नहीं होता। वो सब कहते हैं ना, पैसा लूटने या पैसा आपसे निकलवाने के एक तरीके होते हैं कि जी हम पहले कोर्स करा देते हैं, फिर कहते हैं जी हम आपको कैंडल भी सिखाएंगे, उसके अलग चार्ज दो, स्पेल सिखाएंगे उसके अलग चार्ज दो, कुछ नहीं ऐसा होता।
अच्छा। नहीं, यूट्यूब में ही मैं।
सब इसी में है, हमारा सब इसी में है, हमारा सब कुछ इसी कोर्स में है, अलग कुछ भी नहीं है।
अच्छा, तो वैसे टाइमिंग क्या रहेगी आपके कोर्स की?
टाइमिंग रहती है सिक्स टू सेवन, ये फिक्स है हमारा Tarot का। मंडे टू फ्राइडे हमारी क्लास होती है और सिक्स टू सेवन हमारा कोर्स का टाइम रहता है।
ओके। ओके।
ठीक है, चलिए।
फीस क्या रहेगी सर इसकी?
हाँ, फीस क्या लगता है कितनी होनी चाहिए?
कोई आइडिया नहीं है।
कभी Tarot का सुनाओ, क्या किस कोर्स में पढ़ाया जाता है?
मैंने जो है बस यूट्यूब में वीडियोस देखे हैं दो चार लोगों के, जो Tarot Tarot से रीडिंग करते हैं, तो रीडिंग्स देखी हैं।
अच्छा, हाँ, ओके, ठीक है। Tarot की जो फीस होती है बेसिकली वो ये दो सौ तीन सौ रुपये वाले तो छोड़ देना, वो तो किसी काम के नहीं है। निन्यानवे रुपये, नौ सौ निन्यानवे रुपये, वो तो है ना किसी काम के नहीं है। जो Tarot की जो फीस है मार्केट में जो चल रही है वो सात आठ हजार रुपये से लेकर थर्टी फाइव थाउजेंड तक चल रही है। ठीक है, तो मेरी कितनी होनी चाहिए मैडम? मैंने आपको बता दिया, ईमानदारी से बताया कि छः सात हजार से लेकर थर्टी फाइव थाउजेंड तक चल रहा है मार्केट में, तो मुझे कितनी फीस रखनी चाहिए अपनी?
हाँ।
अरे
कोई आइडिया नहीं है, ग्यारह बारह हजार रुपए और क्या, बारह हजार
तो मैडम मैं पैंतीस हजार क्यों नहीं ले सकता? मेरे कोर्स में ऐसी कौन सी कमी है कि पैंतीस हजार रुपये नहीं ले सकता?
है। <laughs> कमी कोई नहीं है।
<laughs> हाँ, ले सकता हूँ ना थर्टी फाइव, लेकिन नहीं लेता।
कृष्णा जी की कृपा बनी हुई है।
हाँ, ये देखिए जो मेरा कोर्स कोर्स है, पहले मैं इसको दो पार्ट में पढ़ाया करता था। पार्ट वन मतलब बेसिक अलग, एडवांस अलग। ठीक है, तो जब मेरी टोटल जो फीस होती थी वो इक्कीस बाईस हजार के आसपास होती थी। लेकिन जैसे ही कोरोना आया, थोड़ा फाइनेंशियल क्रंच आप सभी को पता, वो दिन सबने देखे हैं, हमने भी देखे हैं। तो मैंने कोरोना में फीस आधी कर दी कि यार इसको ना एक ही बार एक कॉम्बो में पढ़ा देंगे और उसकी फीस आधी कर देते हैं। और इतना मुझे मजा आना शुरू हुआ, इतने लोगों को मैंने पढ़ाया, सोचो मैंने दस हजार लोग पढ़ा दिए हैं Tarot के। किसी भी किसी एक मोडालिटी में किसी एक इंसान के द्वारा पढ़ाए जाने वाली कोई मोडालिटी में गिनती के लोग मिलेंगे जो दस हजार लोग किसी एक बंदे ने एक ही मोडालिटी के पढ़ाए होंगे, मैंने पढ़ाए। मुझे इतना मजा आने लगा Tarot पढ़ाकर, लोग इतना अच्छा पढ़कर अपनी लाइफ में स्टैब्लिश होना शुरू कर गए, इतनी इतनी अच्छी ब्लेसिंग मिलनी शुरू हो गई, इतनी अच्छी रीडिंग आनी शुरू हो गई लोगों की, मेरा मन ही नहीं किया फीस बढ़ाने का। कोरोना चला भी गया, सब फाइनेंशियल ठीक भी हो गया, लेकिन मेरी फीस आज भी वही है, seven triple nine plus eighteen percent G S T, आज भी वही है फीस।
ठीक है? और इस कोर्स को फ़ीस से कंपेयर मत करना। थर्टी फाइव थाउज़ेंड का कोर्स करके भी आओगे ना, तब भी मेरे पास ही आओगे, अगर मुझे सुन लिया आपने। फिर भी कहोगे, सर, आपसे पढ़ने पढ़े बिना तो टैरो पूरा हो ही नहीं सकता। ये भी दावा है। क्योंकि मैं नहीं, मैं क्यों बोल रहा हूँ? मैं ऐसी अपनी बड़ाई ऐसे नहीं कर रहा हूँ। लोग ऐसा बोलते हैं कि सर वहाँ पच्चीस हज़ार दिए, सर बारह बारह हज़ार के दो दो कोर्स कर लिए, लेकिन फिर भी टैरो नहीं आया। और कहते सर आप तो कुछ ले ही नहीं रहे, इतना कुछ सिखा रहे हो, इतना तो हमने वहाँ भी नहीं सीखा पैंतीस हज़ार के कोर्स में। ठीक है? तो बेसिकली क्या है ना, अब वो लेके बैठा रहा हूँ मैं आपको, या वो लोग लेके बैठे रहते हैं, दो दो तीन तीन महीने खींचते रहते हैं आपको। अगर मेरे से टैरो पढ़ोगे तो मैं एक साल पढ़ा सकता हूँ टैरो, एक साल, वो भी कम है तो भी खत्म नहीं होगा। मैं क्यों लेके बैठूं आपको? मैंने आपको कंसेप्ट समझा दिया, करते रहो अपने आप, प्रैक्टिस करो अपना आगे बढ़ो जीवन में। ठीक है, चलिए, Okay.
Okay thank you sir.
तो सेवन ट्रिपल नाइन प्लस अठारह परसेंट जीएसटी के साथ फीस है, वो बता दूँगा एग्जैक्ट फिगर क्या। अनूप जी प्लीज, और मेरे जो कंसल्टेंट है प्लीज तैयार हो जाइए, कौन कौन है आज, और मुझे कुछ नए बच्चे भी चाहिए आज।
प्रणाम सर।
हाँ अनूप जी,
प्रणाम सर।
प्रणाम जी, प्रणाम। बोलिए अनूप जी, क्या पूछना चाह रहे हैं
ओ, आपका फीस का तो बातें छोड़ दो, मतलब लाखों में भी फीस हो तो कमे है, लेकिन है कि आपका पढ़ाने का तरीका जो है वो मतलब उसके बाद तो हम यही सोच लें कि अब कोई पढ़ाए तो पढ़ना ही नहीं, आप जो पढ़ाइएगा वो हमको पढ़ लेना है बस, चाहे जैसे पढ़ना पड़े, कर्जा लेके मांग के पढ़ना पड़े, लेकिन आप जो भी पढ़ाइए।
आप? <laughs> चलो देखिए, ऐसा नहीं है कि मैं आ, मैं मुझे पता है मेरे बच्चे जो मेरे से जुड़े हैं वो मेरे से ही पढ़ेंगे, मुझे भी इतना ही पता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि मैं उनका मिसयूज करूँ कि नहीं मुझे पता है मेरे से ही पढ़ेंगे तो मैं फीस बढ़ा देता हूँ, नहीं। देखिए जब भी मैं, देखिए कंटेंट वाइज तो ये यकीन मानेगा कि जितना कंटेंट हम आपको किसी भी कोर्स में देते हैं वो शायद आपको बहुत कम रेयर मिलने वाला है, ये तो ये दावा मैं कह सकता
ये सब आप ये सब आप, आप ये सब अब आपको नहीं बोलना है, ये सब हम लोग समझ गए।
हूँ, ये सब समझते हैं आप, है ना। दूसरा क्या होता है, जब भी मैं कोई हमको कोर्स डिजाइन करते हैं तो हमारा सबसे बड़ा फैक्टर ये रहता है कि कुछ मतलब आपको ऐसे कॉस्ट पर वो चीज दी जाए कि हर एक इंसान जो चाहता है करना वो पैसे की वजह से ना कर पाए, ऐसा ना हो, मतलब एक हमारी फीलिंग ये रहती
जी हम म- मेरा एक सवाल है बस छोटा सा, बाकी कुछ नहीं पूछना है, बस एक ही सवाल है ये कि आपसे फोन पे पाँच मिनट बात करना है, समय दे दीजिए, हम बहुत दिन से रिक्वेस्ट कर रहे हैं आपके न्यूमरोलॉजी के समय से, हम पाँच मिनट बात करेंगे और मेरा दूसरा कोई सवाल जवाब आपसे है ही नहीं है कुछ किसी के बारे में।
है। हाँ अच्छा चलो ठीक है, कोई बात नहीं, आप कल कर लेना कॉल मुझे, ग्यारह ग्यारह से बारह के बीच में आप कर लेना कॉल।
कृपया आप फोन उठाइएगा गुरु जी, बहुत जरूरी है।
हाँ कर लेना, ठीक है, ओके।
धन्यवाद।
चलिए एक दो क्वेश्चन और लेके फिर स्टार्ट करते हैं। नीलू जी, फिर बाद में करेंगे क्वेश्चन आंसर, पहले कंसल्टेंसी दे लेते हैं।
नमस्ते सर।
हाँ जी नीलू जी बोलिए।
अ, सर मेरा ये क्वेश्चन है कि है ना, इतने सारे कोर्सेज हैं, जैसे जीबू सिंबल हो गया और और भी सर इतने सारे हैं, तो सर मैं बड़ी कंफ्यूज हूँ।
हम्म।
ठीक है, न्यूमरोलॉजी कर लेंगे, टैरो कर देंगे, तो सर ये सिगिल कोर्स वगैरह ये सब भी जरूरी है क्या?
देखिए आप तभी तो हमारे पास आए ना मेंटोर के पास। मेंटोर का मतलब क्या होता है कि आपको सही रास्ता दिखाना। हमारा मतलब सिर्फ ये नहीं कि आपसे पैसा खींचना, बस कि पैसा कमाना है आपसे, नहीं भाई, आपको सही सलाह।
हाँ जी। हम्म,
मेरे से अगर मेरा दुश्मन भी कोई सलाह मांगने आता है मैं उसको भी सही गाइडेंस देता हूँ। अननोन लोग फोन करते हैं, सर क्या करें बताओ, इस लाइन में आना है, तो मैं उनका पर्पस पूछता हूँ कि पर्पस क्या है आपका, ठीक है।
हाँ जी। हाँ जी।
तो देखिए क्या होता है कि पहले तो आपको अगर अर्निंग करनी है या कुछ कंसल्टेशन देनी है तो आपको बड़े कोर्स करने पड़ेंगे। ये छोटे कोर्स से कभी भी कंसल्ट कंसल्टेंट नहीं बन पाओगे, ठीक है।
जी।
तो मान लीजिए टैरो किया, न्यूमरोलॉजी किया, कोई एक मोडालिटी आपने ये क्या दो मोडालिटी सीखनी पड़ेगी अच्छी वाली, पूरा कंप्लीट।
हाँ जी।
उसके बाद क्या होता है कि क्योंकि मान लीजिए टैरो न्यूमरोलॉजी मैंने आपको सिखा दी, तो आपको तो कंटेंट नॉलेज चाहिए थी ना, आपको मिल गई।
हाँ जी।
क्लाइंट को क्या चाहिए? क्लाइंट को कंटेंट नॉलेज चाहिए, उसको अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन चाहिए।
सॉल्यूशन चाहिए सर।
तो सॉल्यूशन चाहिए। सॉल्यूशन देने के लिए मान लिया आपने बता दिया कि भाई ये प्रॉब्लम आ रही है। अब आप मान लीजिए कोई फीवर, भगवान अगर ये फीवर आया आपके पास, आप डॉक्टर के पास जाएं और डॉक्टर के भाई तुम्हें फीवर है, वो तो तुम भी कहोगे सर ये तो मुझे भी पता है, वो बोले जाओ घर जाओ, ऐसा तो नहीं हो सकता ना, फिर डॉक्टर दवाई देता है आपको। तो इसलिए आपने अपने अपने जो क्लाइंट है उसको remedy देनी है। तो जब आप remedy देते हैं तो आपके पास आपके तरकश में बड़े सारे तीर होने चाहिए जिसकी वजह से आप कहते हैं ना लोगों की हेल्प कर पाए।
हाँ जी।
तो remedy के लिए आपको डिफरेंट डिफरेंट छोटे छोटे जो कोर्स होते हैं हमारे, वो आपको करने पड़ेंगे।
जी।
जैसे रुद्राक्ष का कोर्स कर लिया, जीबू सिंबल कर लिया, सिजिल सिंबल कर लिया, आपने कैंडल मैजिक कर लिया, मैजिकल ऑयल का कर लिया, स्विच वर्ड किया आपने, मतलब रेमेडीज का कोई कोर्स कर लिया, मतलब बहुत सारे कोर्सेज हैं।
हाँ जी। जी। हाँ जी।
इस तरह के कोर्सेज अगर आप करेंगे तो आप कितनी सारी मोडालिटी के साथ लोगों की हेल्प कर पाएंगे।
जी।
किसी को जीबू सिंबल दे रहे हैं, किसी को सिजिल सिंबल दे रहे हैं, किसी की हेल्प आप रुद्राक्ष से कर रहे हैं, किसी की क्रिस्टल से कर रहे हैं, किसी की जेम स्टोन से कर रहे हैं, किसी की कलर से कर रहे हैं, किसी की कैंडल से कर रहे हैं, किसी की ऑयल से कर रहे हैं, किसी को स्विच वर्ड दे रहे हैं, किसी की एंजल हीलिंग कर रहे हैं आप।
जी।
तो ये पार्ट है आपका एक, कहते हैं ना कि इससे आप लोगों की बहुत सारी हेल्प को प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या है उसको पकड़ने के लिए आपको किसी एक दो मोडालिटी को सीखना पड़ेगा पहले।
हाँ जी। हाँ जी। और सर एक चीज हो रहा है जैसे ना, मतलब मेरा सर्कल नहीं है, फ्रेंड सर्कल बिल्कुल जीरो है। तो सर मैंने मैं कोर्स कर लिया, ठीक है, उसके बाद सर कहाँ से ये <laughs> क्लाइंट कहाँ से?
हाँ, ये यही तो हमारी खास, यही मैडम हमारी खास बात है, यही हमारी खास बात है कि हम आपको कोर्स तो सिखाते सिखाते हैं, आपको ये भी बताते हैं कि कमाना कैसे है,
जी। हाँ जी, यही जानना है।
हम आपको ये भी बताते हैं कि आपने प्रैक्टिस कहाँ करनी है, हम आपको ये भी सिखाते हैं कि क्लाइंट को अपना कैसे बनाना है और क्लाइंट को लाना कहाँ से है, ये भी सिखाते हैं।
जी जी।
ठीक है सर।
पूरे हिंदुस्तान में, पूरे वर्ल्ड में कोई नहीं सिखाता। और जबकि मेरे जो कुलीग के लोग हैं ना, वो कहते हैं तू अपने पैर पर क्यों कुल्हाड़ी मारता है, तू तो अपने क्लाइंट को खुद खत्म कर रहा है, अपना कंप्यूटर खड़ा कर रहा है। तो मैंने कहा ऑकल्ट साइंस में आकर इतना भी अगर नहीं समझ में आया तुम लोग कि भैया हर चीज की किस्मत किसी कोई नहीं ले जा सकता, ठीक है।
हाँ जी। जी।
तो हमारे यहाँ आपको जैसे एक बच्चे पेरेंट्स होते हैं ना, बच्चे को पहले पालते हैं, फिर पढ़ाते लिखाते हैं उसको, फिर पैसा लगाते हैं उसके ऊपर, और फिर उसकी जब जॉब लग जाती है तब वो सेटिस्फेक्शन लगती है उनको, जब वो कमाने लायक खड़ा हो जाता है अपने पैरों पर।
हाँ जी।
तो हम भी आपको जब तक आप अपने पैरों पर खड़े नहीं हो जाते, हमारी मंशा रहती है कि आप अपने पैरों पर खड़े हो, उसके लिए हम आपको हर तरह से हेल्प करते हैं।
हाँ जी। और सर ये जो आप Tarot कोर्स करवा रहे हैं आप, जैसे अब तो एक स्टार्ट करेंगे आप सर, इसके बाद कितने टाइम बाद करते रहते हैं आप?
हाँ, हर महीने आता है हमारा Tarot, न्यूमरोलॉजी, वास्तु, ज्योतिष, इनकी इतनी डिमांड है हमारे पास कि हमें हर महीने बैच बनाने पड़ते हैं।
हर महीने?
बल्कि लोग वेट कर रहे होते हैं कब बैच बनेगा, लेकिन हमारे पास टाइम की लिमिट होती है ना, वही छह से बारह तक का टाइम है पढ़ाने का।
हाँ जी।
अब दिन में तो मैं आ, मैं तो पढ़ा लूँ, तैयार हूँ कि चौबीस घंटे मेरा तो यही काम है, लेकिन आपका तो ये काम नहीं है ना, आप तो वर्किंग है, कुछ और भी काम कर रहे हैं, घर गृहस्थी संभाल रहे हैं, कोई जॉब पे जा रहा है।
जी।
तो छह बजे के बाद रात बारह बजे तक हमारे पास छह घंटे होते हैं, उसमें तीन चार मोडेलिटी हमारी चल रही होती है, बल्कि आठ दस कोर्स हमारे इकट्ठे चल रहे होते हैं।
हाँ जी।
ठीक है, हर महीने आता है।
ठीक है सर। Okay, thank you sir.
Okay, चलिए ये क्वेश्चन लेके फिर हम चलें। दीपाली आप पूछ लीजिए, फिर हम चलेंगे कंसल्टेशन, फिर आपके क्वेश्चन आंसर मैं बाद में दूंगा, जिसने भी कुछ पूछना है। हाँ बोलो।
हरे कृष्णा सर।
हरे कृष्णा जी।
आ, सर मैंने पहले आपके पास ज- जीबू और ऑकल्ट रेमेडीज का किया हुआ है, अभी मैडम का कॉर्ड कटिंग का किया है अभी सर।
अच्छा,
आ, तो मुझे ये पूछना है कि जो रिकॉर्डिंग्स हमें मिलती है ना सर, वो लाइफ टाइम रह, रहती है ना हमारे पास, कभी रेफरेंस के लिए चाहिए तो फिर देखने के लिए?
ओके, ठीक है। हाँ, लाइफ टाइम कितना टाइम लगेगा सीखने में आपको?
नहीं सर, टाइम तो ऑलरेडी मैं रीडिंग करती हूँ, ऑलरेडी बहुत कुछ करती हूँ, मतलब आपके आगे आपके आगे नहीं, आप गुरु है, लेकिन अ, करती हूँ मैं, ऐसे नहीं करती नहीं हूँ कि कभी कभी रेफरेंस ऐसे डिफिकल्ट केसेस आते हैं, क्लाइंट्स आते हैं, तो इसके लिए अगर चाहिए कभी तो रिकॉर्डिंग रहती है ना सर?
अच्छा, हाँ, नहीं, रिकॉर्डिंग में कितनी बार देखना चाहोगे, कब तक उसको देखना चाहोगे?
मैं देखती नहीं हूँ सर। <laughs> मैं जो आप बोलेंगे ना, मैं लिखती ज्यादा हूँ, मतलब मैं अपने खुद नोट्स ज्यादा बनाती हूँ।
बस ठीक है, देखिए हम आपको छह महीने कहते हैं रिकॉर्डिंग के लिए, छह महीने कहते हैं, लेकिन हम एक साल तक नहीं हटाते।
ओके।
हमारा ऐसा मानना है जिसने एक साल में भी नहीं सीखा वो सीखने के काबिल ही नहीं है फिर। ठीक है, और सीखना क्या है, रिकॉर्डिंग तो पता नहीं चलेगी नहीं कि जब तक मैं हूं तब तक मैं आपकी हेल्प करता रहूंगा। आप जीवन में कभी भी फोन करेंगे, मेरे स्टूडेंट का फोन मैं हमेशा उठाता हूँ, चाहे कभी कभी होता है एक आध दिन लग सकता है, कुछ घंटे लग सकते हैं आपको जवाब देने में, लेकिन मेरा जवाब जरूर आएगा।
और
तो सीधा मेरे से पूछो ना।
कभी अटक जाते हो मेरे से पूछो सीधा।
और सर अ, हाँ हाँ, वो तो है सर। और एक बात पूछनी थी कि मैंने जीबू का किया हुआ है, जेबू सिंबल का बहुत मैंने यूज किया है, इसके रिजल्ट भी बहुत आए, मतलब क्लाइंट्स के लिए, मेरे लिए भी बहुत अच्छे आए।
हाँ। अच्छा, कहाँ से किया था, कहाँ से किया था?
आपके पास से ही किया है सर।
मेरे से किया था, अच्छा। तो वहां पर आपने देखा होगा जो पब्लिक जीबू सिंबल पढ़ाती है वो सिर्फ जीबू पढ़ाती है, मैंने उसको जीबू के कैसे ज्योतिष में, वास्तु में, न्यूमरोलॉजी में कैसे यूज करना है, है ना, ये भी सिखाया था।
यस सर। हाँ सर। हाँ सर। हाँ, और 88 तो कहीं मिलते मिलते ही नहीं थे, सिर्फ आपके पास ही मिल गए।
<laughs> तो जो कहीं नहीं मिलता वो हमारे पास ही मिलता है आके।
हाँ, और बहुत अच्छे से you, utilise किए, मैंने यूज किया है बहुत।
बहुत बढ़िया।
और मैम का जो किया था ना, ऑकल्ट का जो रेमेडीज का, तो उसमें सर बोलूं मैंने ज- ज्यादा सारे रेमेडीज भी नहीं की, एक ही की है और इतने सारे क्लाइंट को दिए, रिजल्ट हमेशा पक्का आता ही आता है।
हाँ चलो, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ये बच्ची ने वैसे दो कोर्स किए हैं छोटे छोटे वाले, लेकिन ये उन कोर्स को लोगों को आगे दे नहीं है, लोगों को हेल्प मिल रही है, लोगों को फायदा हो रहा है, ठीक है।
जी
तो ये करते रहिए। और ये कोर्स क्या है, देखिए वही दो ढाई हजार के कोर्स है, पंद्रह सौ का कोर्स है, कोई बंद बारह सौ का कोर्स है, कोई इक्कीस सौ पच्चीस का कोर्स है। ये छोटे छोटे कोर्स आप आपके लिए सिर्फ इसलिए लेकर आते हैं कि जब आपने कोई बड़ा कोर्स कर लिया तो डेफिनेटली आगे आप लोगों की हेल्प करेंगे, तो उसके लिए छोटे छोटे कोर्स आपके पास होने चाहिए, ठीक है। चलो,
सर, मैं बोलूं, मैंने तीन तीन बार ऑलरेडी टैरो किया हुआ है। रीडिंग मैं करती हूँ, रीडिंग लेती हूँ, सिखाती भी हूँ टैरो। लेकिन जैसे जैसे आप सिखाते हो ना सर, वैसा कोई नहीं सिखाता है।
अच्छा। <laughs> देखिए ये तो ये तो पक्का है, है ना, ये ऊपर से आता है। देखिए मैं भी ऐसा नहीं है कि मैं तो देखो मैं बताया ना, मैं तो कहाँ भगवान ने टैरो मुझे डाल दिया। जब मैंने टैरो पढ़ाना शुरू किया था ना, तो जैसे कोई मेल पढ़ने आते थे ना बच्चे, तो कहते सर मैं लड़का हूं, मैं टैरो सीख सकता हूँ। मैं क्या जब मैं लड़का होके पढ़ा सकता हूँ यार तो सीख क्यों नहीं सकता। एक परसेप्शन था कि शायद मेल नहीं पढ़ा सकता, मेल सीख भी नहीं सकता, है ना।
हम्म।
और आज मैंने दस हजार से प्लस मैंने टैरो के स्टूडेंट मैंने खुद पढ़ाए हैं, दस हजार प्लस। तो ऐसा नहीं है।
हाँ
और मैं तो पता नहीं कृष्णा ने क्या मेरे से करवाया, मुझे भी नहीं पता। मैं तो मैं तो अंदर से मेरा रोम रोम ज्योतिष है, मैं तो रोम रोम वास्तु कंसल्टेंट हूं मैं, ईमानदारी से।
हाँ।
लेकिन कहां से ये टैरो भगवान ने वाला नहीं, तू पढ़ाएगा Tarot card, ठीक है।
म- मुझे भी ऐसे ही सर कि कितना भी सीखो, जो सोल सेटिस्फेक्शन जब तक नहीं होता मैं कोर्स करती रहती हूँ।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आपके लिए मैं एक ही गाइडेंस देना चाहूंगा, जिंदगी में अपनी लर्निंग को मत रोकना। बस मुझे पंद्रह साल हो गए पढ़ाते हुए, लेकिन मैं आज भी सीखता हूं कुछ ना।
हम्म।
तो कभी भी ये मत सोचना मैं सीख लिया बस, मैं पूरा हो गया बस, अब आगे कुछ सीखना नहीं है, पढ़ना नहीं है, नहीं। और ये सबके लिए गाइडेंस है। जिस दिन आपने ये ठान लिया ना, रोक लिया अपनी लर्निंग, उस दिन ही आप ना पीछे होते चले जाओगे। मार्केट का सिनेरियो बड़ी ड्रास्टिकली चेंज हो रहा है।
ठीक है, मार्केट में अगर सस्टेन करना है आपने, दुनिया से दो कदम आगे रहना है, तो रोज कुछ ना कुछ नया सीखो।
हाँ।
एक मिशन लो कि मुझे हर महीने कुछ ना कुछ नया सीखना है।
मैंने सात साल में सर सिक्सटी से सेवेंटी कोर्सेज किए हैं, छोटे मोटे मिला के।
<laughs> अच्छा, हमसे की है?
हाँ नहीं आपसे नहीं, लेकिन करती रहती हूँ जो भी, बहुत सारे गुरु हो गए।
अच्छा की है चलो ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
यस, और आपसे ऐप से टैरो सीखना है सर.
अच्छा चलो ठीक है, बहुत बढ़िया, सिखा देंगे, ठीक है, चलिए Good.
<laughs> Sir thank you sir.
अब ये दीपाली जी खुद Tarot Card रीडर है, टैरो पढ़ाती भी है, तो दीपाली जी कुछ हमारे पढ़ाने में, कुछ कोर्स में कुछ अलग चीजें मिलती हैं आपको सीखने को?
Actually sir tarot card के मीनिंग और निगेटिव पॉजिटिव वो आता है, लेकिन उसमें न्यूमरोलॉजी कैसे लगाना है, एस्ट्रोलॉजी कैसे लगाना है, ये सब इंक्लूड कैसे करना है और रेमेडीज कैसे देनी है। मुझे आपसे वो सीखना है कि टैरो में से पितृदोष कैसे देखे, ये कैसे देखे, मतलब अलग नजरिए से वो जो आप आप दिखाते हो वो कोई नहीं दिखाता है सर, वो
<laughs> चलो ठीक है, आ जाएगा, वो भी आ जाएगा, लगे रहिए, वो भी आ जाएगा, ठीक है।
सीखना है मुझे।
चलिए good,
Yes sir.
thank you Deepali ji. तो देखिए, जो ऑलरेडी टैरो जानता है, सीख के आया है, उसको अहमियत हमारे कोर्स की सबसे ज्यादा पता है, क्योंकि आपके लिए तो हो सकता है आपको ऐसा लगता है कि भाई ये, ये तो सभी ऐसा पढ़ाते होंगे, सभी में ये कोर्स कंटेंट रहता होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। हमारा कोर्स बहुत यूनिक है, है ना। मतलब एक परसेंट लोग हैं जो हमारे कोर्स को पढ़ाते हैं, एक परसेंट लोग, बाकी नाइन्टी नाइन सब अलग ही पढ़ाते हैं, ठीक। Sir while reading we need cards? Yes definitely, जब आप स्टार्ट करेंगे अपनी कार्ड की जर्नी को तो कार्ड आपके पास होने चाहिए, लेकिन स्टार्टिंग में जरूरत नहीं है। जब कार्ड कोर्स हमारा शुरू होता है उसके दस दिन के बाद आपको कार्ड चाहिए, ओके, तो कोई ऐसी बात नहीं। चलिए अब मैं अपने कंसल्टेंट को इनवाइट करना चाहूंगा, कौन कौन है प्लीज। जो हमारे कंसल्टेंट है वो हैंड रेज करेंगे सिर्फ, अभी कोई दूसरा हैंड रेज ना करे। ओके, जिन्होंने कल नहीं किया था, चलो अचल को ले लेते हैं, ये मेरा मॉनिटर था क्लास का। और प्राची, स्वाति, स्वाति आपको आपने कल किया था ना शायद, संजना, अरविंद, अरविंद जी से कराते हैं आज, अरविंद जी कल नहीं थे। आयशा जी, उषा जी, जिनका नंबर आ जाएगा ठीक है, नहीं तो फिर कल देखेंगे, मतलब कल मतलब नेक्स्ट टाइम जब भी आएगा, जल्दी जल्दी लाएंगे नया, मतलब दोबारा से ये सब चीज़ें आप सभी के लिए। चलिए अभी फिलहाल ये पांच छह कंसल्टेंट के साथ हम शुरू करते हैं और फिर एक और संजना जी मैंने आपको लिया है क्या? संजना जी प्लीज। हाँ ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं क्योंकि नारी शक्ति से स्टार्ट करना अच्छा रहता है। ओके, तो आयशा जी आप शुरू कीजिए प्लीज। सभी कंसल्टेंट अपने अपने कैमरास को भी ऑन कर लें। ठीक है,
नमस्कार सर।
नमस्कार जी, नमस्कार।
जी, एक सेकंड सर बस।
हाँ कोई नहीं, आराम से। तो ये अभी जो करंट पिछला बैच अभी दो दिन पहले खत्म हुआ है, उसके स्टूडेंट हैं, और ये स्टूडेंट देखिए आपको लाइव यहाँ डेढ़ सौ लोगों के बीच में कंसल्टेशन देंगे अब, ओपनली, बिंदास, बेहिचक। ये स्ट्रेंथ है हमारी बस, कि हमारा स्टूडेंट सीख जाते हैं, क्योंकि मुझे स्टूडेंट भी अच्छे मिलते हैं, ये भगवान की कृपा है। मैंने यही मांग रखा है भगवान से कि भैया अच्छे अच्छे बच्चे देना जो इंटेलिजेंट हो, सीख जाते हैं। ठीक है, चलिए नाम लीजिए किसी का भी।
जी सर।
अब जो जिसको कंसल्टेशन चाहिए वो हैंड रेज कर लें प्लीज। ठीक है, किसी का नाम लीजिए।
ये विमला रेड्डी जी।
विमला जी, चलो जी विमला जी आज आपका नंबर ही सबसे पहला आ गया। चलिए,
थैंक यू सर.
हाँ जी,
नमस्कार जी। नमस्कार विमला जी।
नमस्कार जी।
नमस्कार जी।
नमस्कार जी।
जी
जी, मेरा क्वेश्चन ये है कि अ, इस साल मेरे बच्ची टेंथ क्लास एग्जाम लिखने की है, तो इनका रिजल्ट कैसे रहता, क्योंकि वो थोड़ा लाइक बिलो एवरेज स्टूडेंट कह सकते हैं।
हाँ, ओके, ठीक है
तो तो मेहनत तो कर रही है, मुझे थोड़ा अ, ये है कितना लाइक कैसा करेगी बोल के।
जी। Being a mother, being a mother एक क्यूरियोसिटी है कि बच्चे की परफॉर्मेंस कैसी रहेगी एग्जाम में। ठीक है, तो आप मुझे बच्चे का नाम बताएं और डेट ऑफ बर्थ बताएं।
Right right. Akshaya.
ठीक है, अक्षय।
Akshaya, twenty six April two thousand nine.
ठीक है, Twenty six April two thousand nine.
April two thousand nine, yes.
Akshaya के मैं सरनेम क्या है ma'am?
Mandala, M A N D A L A.
Vandana.
Yes.
अच्छा, मंदना, मंदना, ठीक, अक्षय मंदना, ठीक है मैम।
या जी।
आपकी बच्ची काफी हार्ड वर्किंग है, ऐसी बात नहीं है कि नहीं है, हार्ड वर्किंग है। <laughs> देख, टेंथ का एग्जाम देंगी ना?
हाँ जी।
देखिए अ, जो आपकी बच्ची की सिचुएशन है वो ये है कि हार्ड वर्किंग है बच्ची, ठीक है, लेकिन मुझे ऐसा जो कार्ड्स में फिलहाल दिखाई दे रहा है, काम वो अपनी तरफ से कर रही है।
ओके हाँ। हम्म।
पहली बात उसको एक गाइडेंस की जरूरत है,
हम्म। ओके।
ठीक है, कि guidance, guidance mean subject guidance तो उसको चाहिए ही चाहिए कि भाई एक सपोज वो हिंदी नहीं जान रही है या इंग्लिश में कोई प्रॉब्लम आ रही है, साइकोलॉजी में आ रही है, किसी भी सब्जेक्ट में आ रही है, वो एक पर्टिकुलर गाइडेंस तो उसको चाहिए, वहाँ पे एक मेंटरिंग उसको चाहिए, कंटिन्यूस सपोर्ट वो सोच रही है कि उसको चाहिए, ठीक है, कि राइट वे में किस तरीके से, जैसे होता है कि आप अकेडमिक वाइज किस तरीके से कौन सा क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, कैसे आंसर करना है, ठीक है, तो वो वहाँ पे समवेयर हेजिटेट करती है, आता है उसको, लेकिन how to right, तो उसको अगर कोई थोड़ा सा सपोर्ट देगा, थोड़ी सी उसके साथ में एक टाइम देगा, और ये आप प्रेफरेबली करें क्योंकि आप घर में हैं, मदर हैं, मैक्सिमम टाइम दे सकते हैं।
गाइडेंस बोले तो? ओके हाँ। हम्म। ओके। पढ़ा राइट। ओके। ओके। हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
जो हमारे मेंटर्स होते हैं, टीचर्स होते हैं, उनके पास तो एक लिमिटेड टाइम है और लिमिटेड टाइम तक ही वो Support कर सकते हैं ना, तो उसमें आपकी सपोर्ट नीडेड है।
हाँ। Right. Correct correct.
वो Passionate है, हार्ड वर्किंग है, लेकिन उसको गाइडेंस और सपोर्ट की जरूरत है।
Okay. Okay.
Guidance तो उसको टीचर से मिलती है, लेकिन उसको कंटिन्यूस सपोर्ट भी चाहिए, ठीक है, तो वो आप उस पर ध्यान दें।
Okay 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 जी।
वो हार्ड वर्किंग बच्ची है, थोड़ा स्लो लर्नर है, लेकिन वो करती है अपना काम अच्छे से करती है और उसको सक्सेस भी श्योर है, ऐसा भी नहीं कि नहीं है, बस वो थोड़ा सा जगलिंग सिचुएशन रहती है उसकी, कंफ्यूज हो जाती है, उसका माइंड जो है ना कहीं पे जाके थोड़ा डिस्टर्ब हो जाता है, वो डिस्टर्बेंस नहीं आना चाहिए उसको।
ओके। ओके। हम्म।
रेगुलर जैसे ही उसको मदद मिलती रहेगी, गाइडेंस मिलती रहेगी, तो वो एक फुल एक, एक जो डायरेक्शन में फोकस होकर काम कर पाएगी, उसकी एनर्जी स्कैटर्ड नहीं होगी, ठीक है।
ओके। हम्म। ओके ओके ओके।
यहाँ पे कार्ड है, देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, अगर आपको दिखाई दे रहा होगा जी।
ओ हायरोफेंट, ओ वाओ।
तो हायरोफेंट का मतलब ही यही है कि आप उसको ना एक गाइडेंस, जो मे-, मेजर कार्ड मेरे पास में इंपॉर्टेंट ये आया है कि उसको गाइडेंस नीडेड है, अदरवाइज वो क्या करती है, देखिए, हाँ, उसके माइंड में ना वो जगलिंग होती रहती है, फिर वो डर भी जाती है कि मैं किस तरीके से करूँ, कि क्या, कैसे अटेम्प्ट करूँ, ये वो जो उसके दिमाग में एक अंतर मंथन चलता रहता है ना, वहीं पे वो गड़बड़ कर देती है।
ओके। जगल्स ओके। ओ। ओ ओके। हाँ हाँ हाँ। Okay okay okay.
जब बस उसको गाइडेंस चाहिए और कुछ नहीं,
Okay okay. Okay जी।
ठीक है, वो करेगी तो वो अच्छा लिखेगी।
ठीक है, चलिए अब हाँ, अब एक रेमेडी भी दे देते हैं इनको।
ओके।
देखिए, अ, जिनके भी, क्योंकि अब एग्जाम आ रहे हैं, क्वेश्चन सभी का आ सकता है, है ना, क्योंकि किसी के बोर्ड के एग्जाम है, किसी के फाइनल एग्जाम अब होने वाले हैं फरवरी मार्च में, शायद फरवरी में ही है।
जी।
तो जो भी एकेडमिक का के लिए परेशान है अपने बच्चे के लिए, तो एकेडमिक का जो कारक प्लेनेट है that is mercury. Okay, जो एकेडमिक एजुकेशन होती है उसका, उसका जो मेन कारक प्लेनेट है that is mercury, बुध ग्रह होता है।
फाइव।
ओके, तो सबसे पहले अपने बच्चों को आदत डालो कि सुबह सुबह वो डेली बुध के मंत्र को चैंट करें। 108 बार बच्चे को चैंट कराइए, ठीक है।
ओके सर।
ओम बुधाय नमः, सिंपल है, बुध को चैंट करें।
ओम बुधाय नमः।
बच्चा अगर चैंट नहीं करना चाह रहा तो उसको आदत डालो कि हर बुधवार के दिन वो गणेश जी पे, अ, अ, बूंदी के लड्डू का प्रसाद चढ़ाए, बच्चों को साथ लेके जाओ, आप ऐसा कर सकते हैं।
हम्म। ओके। हम्म।
दूसरा, बुध का जो क्रिस्टल होता है that is green jade,
Green jade, okay.
green jade, ठीक है, सभी के लिए है ये, सब कोई भी कर सकता है इसको।
Okay.
तो Green jade बच्चा अगर ब्रेसलेट पहन सकता है तो वो पहना सकते हैं आप।
Okay sir.
बच्चा कई बार होता है कि नहीं पहनना अच्छा लगता, बच्चे आजकल नहीं पहनते, तो क्या करेंगे, एक 3 इंची का ग्रीन जेड का एक पैरामिड मंगाएँगे आप, ओके, अमेज़न फ्लिपकार्ट से मंगा सकते हैं या हमसे भी मंगवा सकते हैं, और मैं ये नहीं कह रहा कि हमसे मंगवाना, कहीं से भी ले लेना, ठीक है, आप हमसे भी ले सकते हो ये सारी चीजें, या फिर मार्केट से आप कहीं से ही परचेज कर सकते हो।
Okay. हम्म। हाँ। ओके। Okay sir.
3 इंची का ग्रीन जेड, लेकिन ये क्या है कि मतलब एक ओरिजिनल पीस होना चाहिए।
Okay sir.
आजकल ना बड़े सारे से ग्रीन, अ, अ, पत्थर चल रहे हैं जिनको वो ग्रीन जेड या ग्रीन एवेंचुरिन के नाम पर बेच देते हैं, तो वो थोड़ा सा ध्यान रख लेना, ठीक है।
हाँ। हम्म। Okay okay sir. Okay.
तो 3 इंची का होना चाहिए वो, उसको बच्चे की टेबल पर, हाँ 3 इंचेस, वो इंचेस में आते हैं पैरामिड, तो वो आप रखेंगे तो बच्चे की टेबल पर आप इसको रख सकते हैं, ठीक है।
Three inch. Okay. Okay. Okay sir. Okay sir.
और इसके साथ साथ जैसे आप न्यूमरोलॉजी में हैं तो मैं आपको बुद्ध का यंत्र बताऊँगा, ठीक है।
Okay.
उसको अपनी बच्चे की जिस रूम में बच्चा पढ़ता है उसकी नॉर्थ वॉल में वो एक सिंबल को आप लगा दें,
Okay sir, done.
ठीक है, इतना कर।
Right sir. Right, thank you.
दूसरा एक और remedy आप सभी कर सकते हैं, क्योंकि हमें बुध ग्रह को प्रस-, खुश करना है। सिंपल सा लॉजिक ही है ना कि बच्चे का बुध ठीक हो जाएगा तो बच्चे की एकेडमिक एजुकेशन अच्छी से हो जाएगी।
Hmm.
उसके लिए क्या करेंगे, तो सभी लोग करें ये इस बात को, तो आपके घर की जो बहन बुआ बेटी है, that is govern by the Mercury, वो आपके लिए मरकरी है, आपके परिवार की बहन बुआ और बेटी, ठीक है।
Yes sir. Okay. Hmm.
तो बच्चे की बुआ है, बच्चे की बड़ी बहन है, ठीक है, उस घर की लड़की किसी भी लाइनेज की है, तो उसको बच्चे के हाथ से गिफ्ट दिलाना है आपने, और उन बुआ से बहनों से ये बोलना है कि बच्चे को पेन या पेंसिल जो भी एक स्टेशनरी है वो कुछ गिफ्ट लेनी है, गिफ्ट के रूप क्या कर लेनी है।
Hmm. Okay. ओके.
मदर नहीं करना भाई, मदर करेगी तो देखिए आप कभी सभी लोग कंफ्यूज होते हैं, जब कोई बच्चे के लिए मदर पेरेंट्स अगर कुछ करना चाहते हैं तो सिर्फ जुपिटर की remedy करेंगे, वो कुछ नहीं करेंगे, वो चाहे वो एजुकेशन के लिए है, चाहे बीमारी के लिए, किसी के लिए भी। तो अगर पेरेंट ने बच्चे के लिए कुछ करना है तो सिर्फ जुपिटर के मंत्र को चैन करें, ठीक है। बच्चे को कराना है तो बच्चा मरकरी के मंत्र को चयन करेगा, और बच्चे के हाथ से है ना उस घर की लड़कियों को गिफ्ट दिलाइए, और बदले में उनसे रिवर्ट में पेन ले लिया, पेंसिल ले ली, बुक ले, कुछ भी आप ले लिए स्टेशनरी उनसे, ठीक है। ये करिएगा, ये सबके लिए remedy है, क्योंकि मैंने देखा भी भाई एग्जाम आ रहे हैं, ये प्रॉब्लम, ये टेंशन ना हर पेरेंट्स को होगी, तो सभी कर सकते हैं इसको, ठीक है।
सर कार्ड ही मरकरी वाला आ गया ना इनका, तो हाइरोफेंट
हाँ फाइव
आरडी मरकरी वाला आया था,
फाइव नंबर कार्ड है
चल है।
हायरोफेंट, हायरोफेंट
तो वो तो फाइव नंबर है, तो वो बुध की remedy आप कीजिए सर, बताना
बहुत की remedy,
और इसकी टैलेंट नंबर भी फाइव सर।
बेस्ट है। हाँ, और उसी उसी की वजह से ना थोड़ा सा एक, एक मून का भी आप ध्यान रखेंगे ना, क्योंकि टू नंबर का कार्ड भी इधर है, तो वो
कारण नंबर फाइव। हाँ
अच्छा okay.
उसी से उसकी वजह से मून के लिए क्योंकि गाइडेंस जी वो भी, हाँ डुअलिटी में जी
हाँ, तो कहीं ना कहीं मन भी ना बच्चे का थोड़ा ड्यूअलिटी में ज्यादा रहता है, तो उसको फोकस कराइए, है ना, ठीक
Okay
फोकस की जरूरत है तो और कुछ नहीं।
कराएँगे तो और हो जाएगा, ठीक है।
right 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 okay thank you ji thank you so much
चलो
Thank you thank you thank you thank you thank you.
Ayesha ji thank you and sir thank you sir thank you.
Okay. चलिए विमला जी का हो गया। अब नेक्स्ट प्राची बोलो बेटा, किसी का नाम बोलो।
जय श्री कृष्ण सर।
जय श्री कृष्ण, बोलो किसकी रीडिंग करोगे?
सर अ, मोनिका अ, नाम है उनका।
मोनिका, ठीक है। मोनिका प्लीज अनम्यूट करो अपने आप को, कैमरा ऑन करो।
और सर, बुध की रेमेडीज में हम अ, आंवला और तुलसी को भी खाने से भी बुध अच्छा रहता है, लाइक रोज सुबह तुलसी।
हाँ बिल्कुल बोल सकते हो आप, बोल सकते हो, क्योंकि बुध ग्रह का संबंध कहीं ना कहीं विष्णु भगवान से भी आता है और विष्णु जी को तुलसी बहुत प्रिय है,
हाँ।
बोल सकते हैं।
सर ये जो इनका मरकरी कार्ड आया था ये तो न्यूमरोलॉजी के पूरा बिल्कुल मिलता हुआ वही हम जो पढ़ रहे हैं <laughs> बिल्कुल उससे भी बिल्कुल सारा लगा कि बिल्कुल सेम है।
<laughs> हाँ वही पढ़ रहे हैं ना, इसलिए मैं कहता हूँ जो टैरो करते हैं उसको न्यूमरोलॉजी करनी चाहिए, जो न्यूमरोलॉजी करते हैं उनको टैरो भी करना चाहिए। आपको मतलब ये दो मोडालिटी मिलके ना इतना कॉन्फिडेंस क्रिएट करती है आप में कि फिर आपको लगता है कि यार बस अब ना मैं दुनिया जीत सकता हूँ इन, इन दो मोडालिटी से, सबकी हेल्प कर सकता हूँ, मजा आता है आपको करके।
हाँ हम्म बड़ा अच्छा इंटरेस्टिंग सा लगा कि बिल्कुल वो चीज हम पढ़ रहे हैं अभी।
<laughs> पढ़ रहे हैं, सही बात।
<laughs> हाँ जी।
चलिए पूछिए प्राची से।
अ, हाँ जी अ, प्राची अ, मेरा क्वेश्चन ये है कि मैं बहुत टाइम से ना अ, एक अ, अपना घर लेने की कोशिश कर रही हूँ। मतलब अभी है मेरे पास, मैं परचेज करने लगती हूँ लेकिन कुछ ना कुछ ऐसी चीजें होती हैं कि मैं ले नहीं पाती। कभी बजट आउट हो जाता है, कभी कुछ इस तरीके की ऐसी सिचुएशन बन जाती है, तो वो कैसे क्या कब तक पॉसिबल हो पाएगा जो ये चीजें हो पाएँगी?
ओके श्योर, एक मिनट, मुझे आपका नाम बताइए, फुल नेम।
मोनिका, मोनिका खन्ना।
मैम आपका क्वेश्चन एक बार आप रिपीट कीजिए।
अ, मैं पूछना चाह रही हूँ कि मैं कुछ एक अ, अपना ना अ, मकान परचेज करना चाह रही हूँ, अपना हाउस। मतलब अभी जिसमें मैं रहती हूँ उससे अ, मतलब मेरी अ, क्या बताऊं मैं आपको, बड़ा मकान परचेज करना चाह रही हूँ, लेकिन जब मैं कुछ लेने जाती हूँ ना तो वो मेरे बजट से आउट हो जाता है, मैं ले नहीं पाती।
ओके।
तो कोई सिचुएशन ऐसी बनती है कि मैं नहीं ले पाती हूँ और फिर अ, वो चीज रह जाती है हर बारी।
हाँ, सो मैंने आपके जैसे कार्ड निकाले उसमें भी करंटली तो जो उसमें आया कि वही है कि आपका सेटबैक हो रहा है, कि आप ट्राई कर रहे हो बट स्टिल आप ले नहीं पा रहे हो कुछ ना कुछ रीजन से। जैसे कि पॉसिबिलिटी है बट उसके लिए आपको और एक्सप्लोर करना पड़ेगा और जगह सर्च करना पड़ेगा, और आप साथ में एक्सप्लोर कीजिए और जगह और जगह सर्च कीजिए, क्योंकि इसमें जो कार्ड्स आए उसमें यही है कि इतना जल्दी नहीं मिलेगा आपको, नई नई जगह एक्सप्लोर करना पड़ेगा, फिर ही आपको एक अच्छा सा घर मिलेगा।
ओके।
सो ये है। और कोई सवाल आपका?
नहीं नहीं, अभी फिलहाल यही है।
Okay
Thank you.
चलिए, अभी मतलब कार्ड ये बता रहे हैं कि आपको थोड़ा स्ट्रगल करना ही पड़ेगा। अभी कार्ड ये नहीं कह रहे कि भाई अभी जल्दी मिल जाएगा, आपको थोड़ा सा और करना पड़ेगा, थोड़ा एफर्ट कर, करते रहिए, ठीक है।
सर थ्री ऑफ वॉन्ड्स आया तो सर हम बोल सकते हैं कि उनको और जगह एक्सप्लोर करना पड़ेगा, क्योंकि ये कार्ड तो जितना वो तो उनको।
हाँ हाँ ठीक है। हाँ, तो यहाँ पर देखिए ना, मतलब सोच विचार चल रहा है, इंसान मतलब देख रहा है दूर तक का, तो यस अभी मतलब थोड़ा मंजिल दूर है, है ना।
ओके।
ऊंचे ऊंचाई पर कम खड़े को कब देखते हैं, जब कुछ दिख नहीं रहा होता, और कहते हैं भाई थोड़ा ऊंचा करके देख लो भाई कुछ नजर आ जाए, तो मतलब कहीं ना कहीं अभी वो आप अभी अपनी अप्रोच से, अपनी रीच से थोड़ा दूर है वो चीजें जो हम चाह रहे हैं अभी। लेकिन यहाँ से रेमेडी भी निकल कर आई है।
अच्छा।
हाँ, तीन नंबर का कार्ड निकल कर है ना, तो तीन नंबर का जुपिटर का नंबर होता है।
हाँ जी।
तो अगर आपको प्रॉपर्टी चाहिए तो कह रहा है जुपिटर दिलाएगा आपको।
ओके।
तो डेली जुपिटर के मंत्र को 108 बार चैंट करो, ठीक है। इतना करो, हर बृहस्पतिवार के दिन आप आस पड़ोस में कोई साईं मंदिर होगा उस पर प्रसाद चढ़ाओ, ठीक है। अगर आपने कोई गुरु धारण किया हुआ है तो उस गुरु के नाम का
सर साईं बाबा जी कोई धारण किया हुआ है।
देख लो। <laughs> बढ़िया है, गुरु है वो, अच्छी बात है, ठीक है, तो अच्छी बात है। तो उनके नाम से भंडारा एक बार कराइएगा, जितने भी ऑब्स्टेकल आ रहे हैं ये सब खत्म हो जाएंगे। और कहीं ना कहीं आप, हो सकता है मैं अगली बार जब हम वेबिनार करें Tarot का, उसमें आप खुद आकर बोलें सर पिछली बार आपने बोला था, इस बार तो मेरा मकान ही मिल गया मुझे।
ठीक है सर।
ठीक है, ये करिए।
हाँ जी। हाँ जी, थैंक you sir.
चलिए ओके। हाँ जी अरविंद जी बोलिए। अरविंद जी अनम्यूट करो अपने आप को, किसी का नाम लीजिए।
जय श्री कृष्णा सर।
जय श्री कृष्णा।
तो धर्मिष्ठा साहब।
हाँ धर्मिष्ठा बोलो।
जय श्री कृष्णा सर।
जय श्री कृष्णा जी।
जय श्री कृष्णा भाई। मेरा क्वेश्चन है कि जैसे मुझे अभी अ, मेरे पास पैसे लिमिट में है और मेरे सामने तीन ऑप्शन है, तीन कोर्सेज है, तो किसमें जाके मेरे लिए अच्छा रहेगा, कौन सा मैं कोर्स लूँ जो मेरे लिए अच्छा रहेगा, जो जो मेरी सोल का पर्पस है कि मैं लोगों को हेल्प करूँ और साथों साथ मेरा भी अर्निंग थोड़ा हो जाए, तो उसके लिए मैं तीन में से कौन सा चूज करूँ? क्योंकि अ, जैसे मेरे पास है अभी पंद्रह हजार, पर कोर्सेज सभी इक्विवेलेंट है, तो किसमें मैं पहले ज्यादा अ, सीखने का ट्राई करूँ?
हम्म, ओके, मतलब कौन से कोर्स में आपका पर्पस फुलफिल होगा, स्कूल के लिए सही रहेगा?
हाँ हाँ, जिसमें दोनों फुलफिल हो। मैं मैं जो मेरा पर्पस है, सोल पर्पस, कि मैं बहुत सारे लोगों को हेल्प कर सकूँ और साथों साथ मेरा भी कुछ अर्निंग हो जाए, जिसे मैं अपना भी अच्छे से अ, कुछ आगे लर्निंग के लिए भी कुछ इकट्ठा कर सकूँ उसके लिए।
हम्म, ओके, आप ठीक है, कोर्स वन टू थ्री आप अपने मन में सोच सकते हो, मतलब कि कौन कौन से आपके कोर्स।
हाँ हाँ, मैंने मैंने तीनों तीनों एक तो मैं, मैं तीन रेकी कर, तीन रेकी कर किया हुआ है, तो मैं वो लोगों को सिखाने के लिए टीचर बनना चाहती हूँ, तो उसके लिए मुझे ग्रैंड मास्टर का करना पड़ेगा, रेकी ग्रैंड मास्टर सीखना पड़ेगा, तो मैं लोगों को सिखा सकूंगी।
हम्म।
बराबर है।
दूसरा दूसरा
और एक ये एक ये मेरा टैरो है, और एक मैम का अ, जो अभी लॉ ऑफ अट्रैक्शन आएगा, वो ये तीन मेरी प्रायोरिटी है अभी।
ओके, मैं आपको बता देता हूँ।
अ, मुझे मतलब कार्ड अभी ऐसा बता रहे हैं कि जो फर्स्ट कोर्स है मतलब रिकी का, वो आपके लिए अच्छा रहेगा मतलब, बट मुझे लगता है कि पहले आपको जो सेकंड वाला कोर्स है वो पहले करना चाहिए, because इसका मतलब अभी आपके लिए टाइम आ चुका है, मतलब फॉर्चून काफी, फॉर्चून के अकॉर्डिंग अभी ये करना ज्यादा बेटर रहेगा जो टैरो का कोर्स है। रिक्की का जो कोर्स है वो भी करना सही रहेगा, बट पहले टैरो का करेंगे तो ज्यादा बेटर है, because उसका भी कार्ड पॉजिटिव ही आया है, बट I think अगर पहले टैरो का ज्यादा एक्सपीरियंस होगा तो इसको बाद में अच्छे से कर पाएंगे।
ओके।
बाकी जो थर्ड आपका कोर्स है वो भी सही रहेगा उसको करना, बट मुझे लगता है कि आप थोड़ा अट्रैक्शन की वजह से थोड़ा सा ज्यादा कर रहे हो, आपको थोड़ा अ, ऐसा फील हो रहा है कि मुझे ये कोर्स कर, कर लेना चाहिए इमोशंस में आके, ऐसा हो रहा है।
हाँ, क्योंकि माँ ने बोला था कि वो एक ही बार शायद करवाएगी, तो फिर मैं भी कंफ्यूज हो गई कि अगर वो शायद एक ही बार करवाए और मैं वो नहीं कर पाऊं तो फिर कभी मेरा चांस लगेगा नहीं लगेगा, वो अ, फिर ऊपर वाले पे डिसाइड होगा। तो मेरा सबसे पहला ट्राई ये है कि मैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन करूं, फिर बाद में रेकी करूं, और वो जो स्टूडेंट को पढ़ाने के बाद जो अमाउंट मेरे पास आए उसके बाद मैं टैरो करूं, ये मैंने सोचा था।
ओके।
पर
हाँ हाँ, मतलब जो थर्ड वाला कोर्स है उसकी तरफ आपको इमोशंस काफी खींच रहे हैं अभी इस टाइम पे, और बाकी वैसे जो टैरो का कोर्स है वो अभी करना ज्यादा अच्छा रहेगा, because Fortune के अकॉर्डिंग वो आपके लिए अभी उसका टाइम है मतलब करने का।
हाँ।
बाकी रेकी का आप बाद में कर सकते हो, मतलब बाकी तीनों ही पॉजिटिव है।
अच्छा।
देखिए क्या, क्या होता है धर्मिष्ठा जी, आप क्या चाह रहे हैं वो अलग बात है, कार्ड आपको ये बता रहे हैं कि आपके लिए दी बेस्ट क्या है अभी,
हाँ हाँ।
ठीक है। तो, आ, आप डिवाइन जो आपको क्लू दे रही है उसकी तरफ जाइए पहले,
ठीक है ठीक है सर।
ठीक है। मतलब अगर आप दोनों अफोर्ड कर सकते हैं तो यस you can, लेकिन अगर आपको लगता है कि आपके पास अभी लिमिटेड रिसोर्स है आपके पास अभी, तो अभी डिवाइन कह रही है उस, उसको पहले सुनिए।
हाँ हाँ। क्यों, क्योंकि इसकी तो मुझे प- पता चल गई कि एनर्जी एक्सचेंज इसका अप्रोक्सीमेटली अगर आठ साढ़े आठ हजार हो जाएगा शायद टैरो का, तो जीएसटी।
और टैरो का एग्जैक्ट फिगर आएगी जो टैक्स के साथ 9440,
हाँ, तो अ- अगर अ, माँ का क्लास कितने का है वो मुझे नहीं पता है, लॉ ऑफ अट्रैक्शन का।
वो है 11000 प्लस जीएसटी, तो जाएगा आपका बारह साढ़े मतलब तेरह हजार के आसपास, बारह तेरह हजार के आसपास।
हाँ हाँ, वो ग्यारह। हाँ, वो हो जाएगा।
हाँ,
क्योंकि दोनों करना है, माँ का भी फिर कब आएगा वो पता नहीं है सर।
तो दोनों कर लो, अगर क्या दिक्कत है, हम तो आपको हर तरह से सपोर्ट कर, कर ही रहे हैं ना।
हाँ वो तो है सर।
हमने, हम तो अगर हम सपोर्ट नहीं कर रहे हैं तो बताओ कि सर आप सपोर्ट नहीं कर रहे हो।
नहीं नहीं सर, आप ये प्लेटफॉर्म से जुड़ने के बाद मुझे मुझे जो कॉन्फिडेंस सर और फील होता है ना, वो कहीं और से मुझे मि- होता ही नहीं है सर। मैंने बहुत सारी जगह पे बहुत कुछ सीखा है, पर ये जो प्लेटफॉर्म मुझे दे रहा है ना, वो कहीं पे भी इतना नहीं दे रहा है।
हम्म।
तो ऐसा है ना कि जैसे सामने मिठाई का पूरा थाली पड़ा है और सभी कुछ अच्छा लगता है, पर क्या लूं क्या नहीं लूं, वो वाला सिचुएशन हो जाता है सर मेरे लिए।
आ जाओ आ जाओ,
तो अच्छी बात है सर, देख लेते हैं सर।
ठीक है ना।
हाँ हाँ।
देखिए हम हमेशा, देखिए हमारा, हम, मैंने क्या बोला कि हम हमेशा आप सबको सही राय देते हैं। अगर आपने डिवाइन के थ्रू पूछा है तो जो डिवाइन कहेगी हम आपको वही बोलेंगे।
हम्म हम्म
अगर आप मेरे से वैसे पूछते तो फिर मैं कुछ अलग ढंग से आपको शायद गाइड करता कि आपको आपकी प्रायोरिटी देखकर कि आपको पैसे कमाने हैं, आपको अपनी जर्नी को आगे बढ़ाना है, या क्या करना है, तो मैं उस तरह से आपको बताता, लेकिन आपने वो क्वेश्चन पूछा नहीं है इस तरह का।
हम्म। बढ़ाना है हाँ सर। क्योंकि मुझ- क्योंकि मुझे मुझे बहुत बहुत कुछ आगे सीखना है, पर उसके लिए कुछ फंड भी चाहिए होता है, तो वो जनरेट करने के लिए भी कोई सोर्स ऑफ इनकम होना जरूरी है।
हाँ, अरे वो तो कृष्णा जी के ऊपर छोड़ दो ना धर्मिष्ठा, जब मैंने बोल दिया उसको बोल दो यार, तुम मतलब मांगना नहीं आता ना, यही गलती तुम्हारे अंदर यही है, तुम्हें मांगना नहीं आता,
नहीं आता है, सही है सर, बिल्कुल मांगना नहीं आता।
मांगना ही नहीं आता तुम्हें। मतलब भगवान से जब बचपन में याद करो, जब बच्चे होते थे हम तो सोचते थे भगवान पेरेंट्स से मांगने के लिए जिद कर देते थे हम, और पेरेंट क्या होते थे, हार जाते थे, दिला देते थे चीजें। ठीक है,
आज तो मैंने सर किचन पे रसोई करते टाइम वही बोला कि कृष्णा जी मुझे करना है, कुछ भी करके सर को बोलो कि थोड़ा थोड़ा करके भी मैं मैं जैसे ही मेरे पास आएगा मैं डेफिनेटली पूरा कर दूंगी, पर थोड़ा अगर हेल्प आपकी तरफ से मिल जाए तो मेरी लाइफ सेट हो जाएगी सर।
बस बस। देखो हम भी ऐसे हेल्प नहीं करते, हमें जब तक कृष्णा जी आदेश नहीं देते, सिंपल सी बात है।
<laughs>
हम उसकी हेल्प करते हैं जिसको कृष्णा कहता है बेटा इसकी तो तेरे को हेल्प करनी पड़ेगी। तो आप मेरे से बोलेंगे इससे बेटर है उनको बोलो, वो मुझे बोलेंगे तो मैं उनकी बात, शायद आपकी बात को मैं इग्नोर कर दूं, ना मानूं, लेकिन उनकी बात मैं टाल नहीं सकता।
डेफिनेटली सर।
ठीक,
क्योंकि मेरे मेरा बेटे का प्रश्न भी जो अभी है ना, उसकी सिचुएशन वो भी बहुत क्रिटिकल है। तो उसके लिए मैंने वो अ, आपके लिए काउंसलिंग के लिए वो, तो जैसे मेरे पास है इतना और मुझे सब सब कुछ बैलेंस बना के चलना है, तो बहुत मेरे लिए क्रिटिकल हो गया है।
अच्छा, हम्म,
अगर उसका भी कुछ निकल जाए तो फिर पता चल।
कोई बात नहीं, सब निकल जाएगा, कृष्णा जी को पकड़ लो, बस कृष्णा जी को पकड़ लो। मैं फिर कह रहा हूं, मैं आपको ना पता नहीं मजाक मजाक में क्या मैं भूल जाता हूँ, क्या तुम्हें दे जाता हूँ, तुम्हें भी नहीं पता।
सही है सर।
ठीक है, तो simple है कि भैया उनको पकड़ लो।
Thank you thank
ठीक है धर्मिष्ठा,
ठीक है ठीक है सर।
चलिए ओके। चलो इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, कुछ लोगों की बड़े वो आ रहे हैं, सर बता दो कितना फीस है, कब से स्टार्ट हो रहा है, तो मैं ये पहले दिखा देता हूँ, उसके बाद फिर आगे चलते हैं।
हाँ जी, चलिए, आपको सामने स्क्रीन नजर आ रही है आप सभी को, ठीक है। तो ये हमारा जो Tarot का कोर्स है ये fourth of Feb tentative dates है, चार का पाँच भी हो सकता है, ठीक है, चार या पाँच का शुरू हो जाएगा, जिसकी फीस है सेवन ट्रिपल नाइन प्लस अठारह परसेंट जी एस टी। और ये जो कोर्स रहेगा हमारा बेसिक से एडवांस, ये कंप्लीट कोर्स है। इसके बाद Tarot में सीखने के लिए कुछ नहीं रहेगा। दूसरा, ये जो कोर्स का टाइम है हमारा six to seven, Monday to Friday class होंगी हमारी, और सिक्स टू सेवन ये हमारा कोर्स होने वाला है, ठीक है। चलिए एक मिनट, चलिए अब कौन बचा है हमारा अभी? सर ड्यूरेशन, ये लगभग हमारा पच्चीस क्लास का कोर्स रहता है, लाइव क्लासेस ट्वेंटी फाइव क्लासेस होती हैं, और इसमें पच्चीस क्लास के साथ आपको कम से कम पाँच से सात क्लासेस आपको रिकॉर्डिंग भी दी जाती है, वो अलग होती हैं। तो अगर ऐसा देखेंगे तो लगभग आप मान के चलिए thirty to thirty five classes का कोर्स है ये टोटल, ठीक है। बाकी कोर्स कंटेंट मैंने आपको बता दिया है, उसके बाद भी अगर आपकी कोई क्वेरी है तो डेफिनेटली आप मुझे फ़ोन कर सकते हैं। और ये तो पक्का है, अगर हमें आपने सुन लिया तो Tarot जब तक मेरे से नहीं पढ़ोगे ना तो सेटिस्फेक्शन आएगा नहीं, ये भी पक्का है, या तो मुझे सुनते ना। <laughs> अप्रोक्सीमेटली ट्वेंटी डेज नहीं, नहीं नहीं, आप समझिए मंडे टू फ्राइडे क्लास होंगी तो ट्वेंटी फाइव क्लासेस तो लाइव होंगी आपकी, और लगभग पाँच से सात क्लासेस आपको रिकॉर्डिंग दी जाएगी, तो ये लगभग thirty two to thirty five class का कोर्स है टोटल, ठीक है। सर लाइव क्लास, हाँ यस, लाइव क्लास की रिकॉर्डिंग भी मिलती है। आप, आप शायद पहली बार होंगे, आप ऐसा क्वेश्चन कर रहे हैं। हमारे यहाँ जितने भी कोर्सेज पढ़ाए जाते हैं आप सभी को, वो लाइव क्लास होती है, लाइव क्लास की रिकॉर्डिंग भी आपको मिलती है, कोर्स मटेरियल आपको मिलता है, सर्टिफिकेशन भी आपको दिया जाता है, और आपको कमाना कैसे है वो भी सिखाया जाता है, ठीक है। मेन तो ये है ना, कमाना कैसे है। चलिए हमारे साथ हैं संजना जी। संजना नाम लो किसी का, कंसलेशन दो।
जय श्री कृष्णा सर।
जय श्री कृष्णा।
हम्म।
किसी का भी नाम लो, सोचना क्या है इसमें।
तो ये अम, ज्योति प्रभाकर।
ज्योति, ज्योति प्रभाकर जी अनम्यूट करो अपने आप को, कैमरा ऑन करो, क्वेश्चन पूछो।
नमस्ते मैम, नमस्ते सर।
नमस्ते जी।
नमस्ते।
मैम मैं जानना चाहती थी, मेरे दोनों बेटे अभी नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्या उनको इस साल गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा एमबीबीएस के लिए?
ओके। ओके। दोनों बेटे?
हाँ, दोनों बेटे कर रहे हैं।
एमबीबीएस की तैयारी कर रहे हैं?
हाँ, नीट की तैयारी कर रहे हैं उनको।
अच्छा, नीट की, हाँ ठीक है। आ, आपको जानकर सभी को खुशी होगी कि नीट की काउंसलिंग भी हम बहुत जल्दी स्टार्ट कर रहे हैं अपने प्लेटफॉर्म पर, क्योंकि मेरी बेटी ने इस बार फर्स्ट ईयर एमबीबीएस कर रही है, तो मेरी वाइफ ने इतनी इतनी रिसर्च कर ली है नीट के ऊपर, और जितना भी हमने नॉलेज ली है और वो सारी नॉलेज आपको पास ऑन करने वाले हैं, तो इसकी काउंसलिंग भी हम इस बार से शुरू कर रहे हैं।
जी सर।
ठीक है, तो आपको कोई भी गाइडेंस चाहिए होगी तो आप पर्सनली भी, क्योंकि आप कहना कि जुड़े हैं हमसे, तो हम आपकी वैसे भी हेल्प करेंगे, नहीं तो वेबिनार हम करेंगे आगे जल्दी, तो वहाँ से भी आप गाइडेंस ले सकते हैं।
जी सर, जल्दी कीजिएगा क्योंकि अभी तो सिलेबस वगैरह खत्म हो चुके हैं अभी तो।
तो कोई बात नहीं मैडम, फॉर्म नहीं भरेंगे अभी, फॉर्म निकले हैं है ना, तो कोई बात नहीं, फॉर्म के बाद सारी चीजें शुरू होंगी ना।
हाँ। हाँ।
अभी तो बच्चों को <laughs> देने तो दो एग्जाम, इसके बाद स्कोर क्या आता है, क्या एक्सपेक्टेशन है, कहाँ पर किस कॉलेज में क्या स्कोर पर कहाँ मिल सकता है, वो सारी चीज बताएँगे आप।
Okay sir.
ठीक है, अभी सिर्फ यह है कि बच्चों को तैयारी कराओ बस। ठीक है, चलो मैम इनका क्वेश्चन लो, संजना जी का। संजना आप क्वेश्चन लो।
I think they have कुछ ऐसा है कि कुछ ब्लॉकेजेस मुझे दिख रही हैं, कुछ उन्होंने अपने आप को ऐसे रखा हुआ है कि maybe somewhere not working hard, कुछ इस तरह कुछ हो रहे हैं। Slowly gradually they will pick it, but end of the time बहुत एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे मुझे, बहुत like it's not a piece of cake for them, like they need to work very hard, फिर कुछ पॉसिबिलिटीज होंगी।
गवर्नमेंट कॉलेज के लिए बोल रही हो क्या मैम, प्राइवेट कॉलेज के लिए भी? Government.
Anyway they need to work very hard, पूरा फोकस होके बहुत हार्ड वर्क चाहिए होगा then only, क्योंकि uh, कुछ ब्लॉकेजेस हैं, uh, थोड़ा फोकस कम है उनका, uh, बहुत हार्ड वर्क करेंगे तो कुछ पॉसिबिलिटी होगी।
हाँ।
लेकिन मैम अभी तो अच्छा चल रहा है, स्कोर भी अच्छा आ रहा है, ऐसा कुछ प्रॉब्लम?
आ रहा होगा, नो मैटर। बहुत बार होता है कि प्री बोर्ड्स में और बाकी चीजों में बच्चों का आता है, बट आउट फाइनल आउटकम में कई बार नहीं होता। तो बट हाँ, with like persistence, hard work, good focus, कुछ हो सकता है।
Okay okay ma'am. Okay ma'am.
Don't lose hope. उनको बोलिए फोकस रखें, एक ही जगह फोकस रखें, इधर उधर डिस्ट्रैक्शंस ना हो, तो it will be done.
Okay okay ma'am, thank you.
या Like
आ, संजना हो गई प्रेडिक्शन की?
जी सर, जी सर।
ओके ठीक है, चलो आप एक और ले लो, आप एक और लो, फिर मैं उसके बाद अचल के बाद जाता हूँ बाद में। आप किसी एक को, को नाम लीजिए। चलो मैं ले लेता हूँ अभी, ठीक है। संजना अनम्यूट करो, अपने आप को अनम्यूट करो। सुरेंद्र बजाज जी का ले लीजिए आप। सुरेंद्र जी आप अपने आप को अनम्यूट करो। चलो संजना इनका, सुरेंद्र जी का करो आप कंसल्टेशन।
जी सुरेंद्र जी।
नमस्कार जी। <clears throat> नमस्कार जी।
नमस्कार जी।
मेरा क्वेश्चन ये है कि अभी मेरी लाइफ जो है ना टोटल अनस्टेबल है एट एवरी लेवल, तो उसका कब तक अ, ठीक होने के चांसेस है?
जी जी
और दूसरा ओकल्ट साइंस के अंदर, ओकल्ट साइंस के थ्रू क्या ये पॉसिबल है कि ये उस पटरी पे दोबारा आ जाए?
जी आपका डेट ऑफ बर्थ बताएंगे प्लीज?
अ, तीन जुलाई उन्नीस सौ पचहत्तर, थर्ड ऑफ जुलाई 1975।
जी। देखिए, अ, या आपके लाइफ में टर्मोइल्स रहे हैं, बट, अ, आप फ्यूचर में आ, कुछ ऑकल्ट साइड में बहुत अच्छा कर सकते हैं, जो कार्ड के थ्रू आया है। ऑब्स्टिकल्स आपकी लाइफ में बहुत सारी चीजें रही हैं, some of the people, some of the things were there जो आपको, जिन्होंने आपको बहुत ब्लॉकेजेस दी हैं, बट आपके आगे फ्यूचर में if you go into the occult fields, definitely ये कार्ड आया है, बहुत अच्छा आया आपके आगे ऑकल्ट साइंसेज में आपके लिए बहुत अच्छा है। और आप खुद बहुत, आपके मन में कुछ ऐसे डिजायर्स हैं कि मैं like I want to like दुनिया को लाइक अपना नाम कमाना, वर्ल्ड में अपना नाम क्रिएट करेंगे आप, लेकिन ऑकल्ट के थ्रू, राइट? और आपको ऑकल्ट के थ्रू ही काफ़ी लग्जरीज, और अगर आप इसमें जाते हैं तो maybe within a year, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आपको। You need to be very focus in that, पूरा दिल से शिद्दत से आप लग जाएंगे तो आपको साल भर के अंदर ही इसमें अच्छे रिजल्ट्स आने शुरू हो जाएंगे। ऑकल्ट में आपके लिए डेफिनेटली बहुत अच्छा फ्यूचर है। साल भर में ही आप अगर इस पे पूरा फोकस रखेंगे तो आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट आएंगे। आपको नेम फेम भी मिलेगा, मनी वाइज भी आप बहुत अच्छा करेंगे इसमें।
तो इसके साथ मनी तो एक्चुअल में क्या है कि जब कोई कर्मा करेंगे तो वो तो सपोर्टिंग होता है। मेन है कि हम उस रास्ते पे अगर निकल चलेंगे तो वो सपो सेवा तो होगी होगी, किसी का हम भला तो करेंगे ही करेंगे, तो मनी तो एक सपोर्टिंग है, वो बाय प्रोडक्ट आएगा ही आएगा, लेकिन मेन है कि वो रास्ता भी खुल जाए।
हम्म हम्म जी बिल्कुल खुलेगा। ऑकल्ट में ही आपके लिए अच्छा है। ऑकल्ट में आप बहुत बढ़िया करेंगे, आपको बहुत उसमें हार्डवर्क और पूरी शिद्दत से लग जाएंगे, आपको ऑकल्ट में बहुत बढ़िया आपका स्कोप है। प्लीज इसी में जाइए, बहुत अच्छा है आपके लिए।
Okay, thank you, thank you ma'am, thank you so much.
ji welcome. Ji sir, हो गया सर।
और संजना अनम्यूट करो अपने आप को, अनम्यूट हो गए।
जी सर।
हाँ हो गया
जी सर, फिनिश सर।
ठीक, चलिए सुरेंद्र जी ठीक है,
हाँ जी बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपके साथ में जुड़े।
चलो बढ़िया।
<laughs> नहीं, तीस तारीख, तीस दिसंबर को जुड़ा था मैं आपके साथ में, थ्रू लोशु का एक वीडियो देखा था आपका जो, और फिर आपका नीचे लिंक देखा और मैंने आपके ग्रुप को ज्वाइन किया और उसी दिन रात को मैंने लाइव क्लासेस जुड़ी देखी और उसके बाद में फिर उनकी जो
अच्छा हाँ
जो एक बीच में मेडिटेशन का आया था क्लास, उसके बाद में फिर उनसे बातचीत हुई, तो बस वहां से आंखें खुल गई और फिर आपसे बात हुई और कोर्स ही ज्वाइन कर लिया।
हाँ। कनेक्शन।
और फिर आपसे बात हुई थी कि ये 2024 आपके नाम है।
<laughs> तो ऐसा तो नहीं है कि आप रिग्रेट में हो, हम किसी को फंसाते हैं, हम इल्यूजन क्रिएट करते हैं, हम कुछ मिसगाइड करते हैं, ऐसा तो नहीं करते ना?
<laughs> नहीं नहीं नहीं, ए, नहीं सर, ऐसा ऐसा मुझे लगा नहीं। एक्चुअल में आप जो है ना बेसिकली वो बोलते हैं ना कि भटके हुए को राह पर लाने वाले इंसान है, तो मैं भटका हुआ था काफी टाइम से। तो आप वो मैंने आपको बोला ही था कि कोई दिशा दिखाने वाला मिल जाए तो दशा अपने आप सुधर जाती है।
दशा अपना सुधर, बिल्कुल ठीक बात है। हमारा स्लोगन भी एक टाइम में मेरा ये रहता था कि दिशा से दशा बदलो।
तो हम्म हम्म तो
वास्तु का स्लोगन है मेरा ये, दिशा से दशा बदलो।
तो आप हमारे लिए पथ प्रदर्शक हैं, तो सही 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 रास्ता हमने आपने उंगली आपकी उंगली पकड़ ली और आप जिस रास्ते पे डाल देंगे हम उस रास्ते पे चल देंगे।
चलो जी, बढ़िया है, thank you. चलो बढ़िया है, thank you, thank you.
बहुत बहुत धन्यवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद।
चलिए thank you Sanjana, आपने दो दो रीडिंग की।
Welcome sir.
अब हमारे बीच में एक सरप्राइज पैकेज आप सबके लिए, एक हमारा मेंटोर अभी जुड़ा है हमसे। गैस करेगा कौन जुड़ा है? एनीवन? चैट बॉक्स में लिखो प्लीज। हमारा एक मेंटोर अभी जुड़ा है हमारे साथ। <laughs> ज्यादा लोग ठीक है, योग लक्ष्मी मैम जुड़ी हैं अभी। चलिए बहुत बढ़िया। सबको पता है कि मैम ही आती हैं, कभी कभी रैंडमली क्लास में आ जाती हैं। तो मैम welcome है आपका, योग लक्ष्मी मैम। एक मिनट, मैं आपको कोर्स बना देता हूँ आपको मैम, आप अनम्यूट कर सकते हैं अपने एंड से। जी मैम, तो पहले मैम बताया, मैंने पहले ही बैनर शेयर कर दिया है। आप सभी जानते हैं कि मैम का मोस्ट अवेटेड कोर्स, जिसका बच्चे भी इंतजार कर रहे हैं और हम भी इंतजार कर रहे हैं, law of attraction, coming soon in February. February को ये लॉन्च होगा और मैं आज, अ, सभी के सामने डेट भी डिस्क्लोज कर रहा हूँ। अब तक हमने डेट को डिस्क्लोज नहीं किया था।
ये एक बहुत ही शुभ मुहूर्त में आप सभी के साथ हम इस कोर्स को मैम के साथ लेकर आ रहे हैं और मैम का ये सबसे पसंदीदा कोर्स है और मोस्ट अवेटेड कोर्स है हमारा। पिछले एक डेढ़ साल से मैं मैम को बोल रहा हूँ कि ये कोर्स लाना है लाना है, और कहता है जब वक्त आता है तभी आता है चीज़ें। तो ये सबसे जो शुभ दिन है वसंत पंचमी का, फोर्टीन्थ ऑफ फैब है ना, उस दिन हम लॉ ऑफ अट्रैक्शन को लॉन्च कर रहे हैं मैम के साथ। शुभ दिन, इससे शुभ दिन नहीं हो सकता। और वैसे भी जो लोग फोर्टीन फैब को मनाते हैं उनके लिए भी शुभ दिन है। तो दोनों तरह से शुभ दिन है, चाहे आप बसंत पंचमी समझ लीजिए या फिर आप एक फोर्टीन फैब जो एक होता है ना मैनिफेस्टेशन का डे है कि आपको अपना आ, कहते हैं ना लाइफ पार्टनर या लव पार्टनर एक जिसकी जो डिजायर होती है फुलफिल हो जाए, तो उस वे से भी हम इसको देख सकते हैं। तो उस दिन हम मैम के साथ ही लॉ ऑफ अट्रैक्शन का कोर्स लॉन्च कर रहे हैं और इस कोर्स के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। और जैसा कि मैंने बताया था यहाँ पर लिमिटेड हम स्टूडेंट को रखने वाले हैं और ये मैम डिसाइड करेंगी, ऐसा नहीं कि अगर आपने रजिस्ट्रेशन करा दिया है तो भी आप इस कोर्स को कर पाएंगे। मैम जिसको डिसाइड करेंगी वही इस कोर्स में एनरोल कर पाएगा अपने आप को। अब तक मैम कम से कम पंद्रह से बीस स्टूडेंट को रिमूव कर चुकी हैं जो एलिजिबल नहीं थे। ठीक है, तो अभी हमारे पास शायद शायद सेवेंटी के आसपास रजिस्ट्रेशन आए थे, जिसमें से मैम ने बीस या पच्चीस को रिजेक्ट कर दिया है कि ये अभी एलिजिबल नहीं है। ठीक है, मुझे भी एग्जैक्ट काउंटिंग नहीं पता है। तो आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं अगर मैम को लगेगा if you are eligible then only and only then you can do this course with ma'am, law of attraction. ये हर ये, ये ऐसा प्रसाद है हर किसी को नहीं मिलने वाला। इसके लिए मैम खुद चूज करेंगी कौन इसके लिए एलिजिबल पात्र है। ठीक है, यस मैम प्लीज।
सबसे पहले तो सभी को प्रणाम मेरी तरफ से, सभी के भीतर के परमात्मा को मेरी तरफ से प्रणाम। आप सब लोग काफी हद तक मुझे जानते हो, यहाँ जितने लोग बैठे हैं। हाँ गरिमा बेटा कैसे हो आप? बहुत बढ़िया। तो सर ने बिल्कुल सही बोला है, मैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बारे में बात नहीं करने आई हूँ, मैं जस्ट आप सब लोगों से मिलने आई हूँ आज। मेरा मन कर रहा था आप सब लोगों से मिलने का, लव प्रेम ओवरफ्लो हो रहा था तो सोचा कि बच्चों में बांट दिया जाए। तो आप सब लोगों को ब्लेसिंग्स देने, आप सब लोगों को अहोभाव देने, ग्रैटिट्यूड देने आई हूँ मैं। बाकी अगर किसी का कोई सवाल भी है तो वो भी मैं लूंगी। मेरे पास सिर्फ दस मिनट है। दस मिनट में अब जो परमात्मा ने जिनको चुना है उनके ही क्वेश्चंस लूंगी मैं। ठीक है।
सबसे पहले सबसे पहले एक बात मैं बताना चाहूंगा, ये बताना जरूरी है।
देखिए क्या होता है ना कि बच्चे भी जुड़े हैं, बड़े दिल से जुड़े हैं आप सभी के साथ, हमारे साथ। तो आज मैम की एनिवर्सरी है, थर्टीन एनिवर्सरी है मैम की, मैरिज एनिवर्सरी। और मैम ने कल एक रिचुअल कराया था घर में, है ना, और उस रिचुअल के बारे में मैम आपसे डिस्क्लोज करेंगे अभी। और आगे हम कल एक स्पिरिचुअल जर्नी पे भी जा रहे हैं मैम के साथ, तो वो भी थोड़ा मैम आपको बताएंगी।
बिल्कुल।
तो मैम की एक हाईएस्ट एनर्जी है। और क्या कई बार होता है ना कि बच्चों को ब्लेसिंग देने के लिए ही जो हीलर होते हैं वो खुद आ जाते हैं क्योंकि क्योंकि वो एनर्जी इतनी गेन कर चुकी होते हैं, उनको डिस्चार्ज करनी वो एनर्जी। तो अगर आप मैम को सुन पा रहे हैं आज यहाँ, तो वी आर ब्लेस्ड, हम सब ब्लेस्ड हैं कि मैम जिस एनर्जी से आप गुजरी हैं अभी कल, और जो आगे एनर्जी लेकर आएंगे वो कितना प्रसाद आपको मिलने वाला है।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया।
हाँ जी।
बिल्कुल जैसे
तो सभी एक बार मैम को, मैं सभी को अलाउ कर रहा हूँ, मैम को सभी अपनी अपनी ब्लेसिंग। देखिए हर इंसान के अंदर एक ईश्वर का वास है, हमारा ऐसा मानना है, है ना। तो पता नहीं ये किस दुआओं से, किसकी दुआओं से ये गृहस्थी चल रही है हमारी, हमारे बच्चे पल रहे हैं, ये astrogalaxy प्लेटफॉर्म खड़ा हुआ है, who knows, कोई नहीं जानता। तो हम हम हमें इतना पता है कि कोई हमारे बीच में एक अच्छी इतनी प्योर सोल है, कुछ सोल जिनकी जिनकी वजह से आज हम यहाँ पर हैं। चाहे हमारे बच्चे हैं, हमारी फैमिली है, हमारा प्लेटफॉर्म है, हम हेल्दी हैं, हम पैसा कमा रहे हैं, हमारा नेम फेम हो रहा है, पता नहीं किसकी ब्लेसिंग है, कौन ऐसा एक अच्छा सोल है।
बिल्कुल।
तो शायद वो सोल मैम को और हमें ब्लेसिंग दे दे और हम अच्छा कर पाए। सभी को मैंने अलाउ किया है, तो मैम को सभी एनिवर्सरी विश करें please.
Happy anniversary
Anniversary
anniversary ma'am, जय श्री कृष्णा।
बहुत बहुत शुभकामनाएं।
Anniversary ma'am.
बहुत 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 बहुत
Happy anniversary. Radhe Radhe ma'am, Radhe Radhe.
अभी आपकी आंखें छलक रही
राधे राधे ma'am, happy anniversary ma'am.
Happy anniversary ma'am.
बहुत ज्यादा अल्लाह आपको इसी तरह खुशियां आबाद रखे और बहुत ज्यादा कामयाबी दे और बहुत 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 ज्यादा आप इसी तरह खुश रहे, बहुत ज्यादा किसी की भी नजर बद ना लगे आपके इस रिश्ते को, इस प्यारे से रिश्ते को किसी की भी नजर ना लगे। इसी तरह सारी जिंदगी आप मुस्कुराते रहो, आपका रिश्ता फले फूले इसी तरह।
मुझे माँ आप मुझे केक जरूर भेज देना।
और हमें इसी तरह
आप हमेशा एक दूसरे के पर्याय बने रहे।
हैप्पी एनिवर्सरी माँ।
आप आप मैम आप अनम्यूट किए, अनम्यूट कीजिए मैम अपने आप को, आप अनम्यूट कीजिए। और अभी हमारे साथ बच्ची है, उसकी पहले ब्लेसिंग लेते हैं क्योंकि वो बोल नहीं पा रही है। गरिमा बोलो बेटा।
गरिमा।
मैंने आपको मैसेज भी किया था, मुझे आपसे बात करनी है।
हाँ हाँ बिल्कुल, मैं करूंगी आपसे बात। मैं थोड़ा दो दिन बिजी थी इसीलिए नहीं बात करी मैंने, मैं बिजी थी बेटा।
मुझे नहीं मतलब फिर मेरा मन कर रहा था अरे यार माँ की क्लास कब होगी कब होगी, और जैसे ही मैंने सोचा वैसे ही आप आ गए।
हाँ मैं आपके लिए आई हूँ, मुझे पता चल गया था आपने मुझे बहुत बहुत याद किया है गरिमा, मुझे बिल्कुल पता चल गया था।
वैसे आप मुझे केक जरूर भिजवाना।
हाँ मेरे घर में बहुत सारे केक्स आए हुए हैं, मैं जरूर भिजवाऊंगी। ठीक है, खाओगे केक?
<laughs>
एड्रेस भेजो मुझे, मैं कल ही केक भिजवाती हूँ।
इसका वो फ्लेवर भी पूछ लेना इसको, कल astrogalaxy से केक भिजवा दो।
हाँ, चॉकलेट, चॉकलेट फ्लेवर के वेनिला के पाइनएप्पल?
आप बताओ।
<laughs> आप बताओ, मम्मा के लिए नहीं आपके लिए भेज रही हूँ।
मैं
<laughs> कौन सा केक खाओगे आप?
आपके प्यार से बना, आपके आपके प्यार से भरा हुआ वाला फ्लेवर।
अच्छा प्यार से बना हुआ। <laughs> चलिए मैं आपको सबको बताती हूँ, मेरा फ्लेवर, फेवरेट फ्लेवर जो है वो पाइनएप्पल फ्लेवर है।
आपको कैसे पता वो मेरा फेवरेट फ्लेवर है?
मुझे हाँ वो मेरा भी फेवरेट है, तो मुझे पाइनएप्पल केक बहुत अच्छा
मेरे मतलब जब भी हम लोग केक लाते हैं ना वही लाते वही होता है।
हाँ मैं भी वही खाती हूँ और मेरी आइसक्रीम भी फेवरेट पाइनएप्पल फ्लेवर है और ब्लूबेरी। ठीक है। <laughs> ठीक है गरिमा। <laughs> बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। और यही अ, प्रेम थोड़ा लेने के लिए मैं आ गई आप सब लोगों के पास। कल घर में हवन कराया गया था सभी उन लोगों के लिए जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं, सभी को ग्रैटिट्यूड, यूनिवर्स को ग्रैटिट्यूड देने के लिए। कोई मांग नहीं थी, सिर्फ सभी की तरफ से, अपनी तरफ से सभी को प्रेम और ग्रैटिट्यूड, परमात्मा को धन्यवाद देने के लिए। और उसके बाद जैसे कि मैंने हनुमान जी को मैं राखी बांधती हूँ, हनुमान जी को मैंने अपना भाई बनाया हुआ है, तो उनको राखी बांधी और उसके बाद सुंदरकांड का पाठ हुआ सबके लिए, सभी लोग जिनके साथ मेरे कॉर्ड्स जुड़े हैं। और परमात्मा ने बहुत दिया, ऐसा ध्यान दिया, सब कुछ बहुत दिया, और वही मैं आप सब लोगों को बांटने आ गई हूँ। बाकी कल हम एक बहुत बड़ा रिचुअल करवाने जा रहे हैं। मैं, कंचन माँ और नागेश सर, हम तीनों जा रहे हैं माँ बगलामुखी। वहाँ माँ यज्ञ हो रहा है और अ, कुछ स्टूडेंट्स के हमारे पास स्पेशल जिनकी कुछ चल रहे हैं हमारे पास, अ, कई केसेस जो चल रहे हैं उनके रिचुअल्स करवाने हैं। और अगर आप में से कोई भी उस यज्ञ का भाग्य बनना चाहता है, भागीदार बनना चाहता है, तो Dr.Nagesh से एक बार कनेक्ट कर सकते हो आप। तीस तारीख को बगलामुखी का हवन है दतिया में।
तो we will be travelling, कल हम ट्रैवल कर रहे हैं और हम सब परसों वापस आएँगे रात को वहाँ से। तो वहाँ माँ के जाप होंगे और वहाँ महायज्ञ भी हो रहा है सबके लिए, ठीक है। तो सबकी ब्लेसिंग चाहिए हमें, जिस कार्य के लिए जा रहे हैं, जिन बच्चों के लिए ये पूजा हो रही है उनके लिए भी सबकी ब्लेसिंग चाहिए। तो इसीलिए मैं आप सब लोगों के पास आई हूँ आज, आप सब लोगों से मिलने। हाँ, अभी किसी का कोई प्रश्न है किसी भी चीज़ के लिए तो मुझसे पूछ सकते हैं। अच्छा, ये किसी ने लिखा है, हेलो मैम, आपके कोर्स की एलिजिबिलिटी क्या है? देखिए, मेरे कोर्स की एलिजिबिलिटी मैं आपको बताती हूँ। अब किसी भी चीज़ की, मैं बहुत सरल इंसान हूँ, पहली बात तो ये है ना, तो ऐसे ही सरल लोग चाहिए मुझे जिनमें छल कपट की कोई इच्छा ना हो। जब आप किसी भी चीज़ को करते हो, उसको क्यों करते हो आप? ताकि वो हमें फल दे। किस तरह का फल दे? उस किसी भी विद्या को जब आप गलत तरीके से यूज करते हो, अगर आपके अंदर शुद्धिकरण नहीं हुआ है, आपके विचार शुद्ध नहीं हैं चीज़ों को लेके, तो आप किसी भी अच्छी सी चीज़ को सीख के उसको गलत तरीके से कर सकते हो। तो ये सबसे बड़ा नियम है। अगर किसी ने भी मेरे साथ लॉ ऑफ अट्रैक्शन का कोर्स करना है तो जितने बच्चों के रजिस्ट्रेशंस मेरे पास आए हैं, मैंने एक एक की एनर्जी को खुद से चेक किया है। जहां मुझे लगता है कि एनर्जी वाइब्रेशन जो है वो तामसी है, वहां पे मैं उनको कनेक्ट नहीं करती हूँ। उनके, उनके लिए शुरू से शुरू करें, वो रेकी लेवल वन से करें, अपनी क्लिनजिंग करें, उसके बाद लॉ ऑफ अट्रैक्शन करें। क्योंकि आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन अगर कर रहे हो तो उसमें गहन ध्यान और एक स्थिरता है और एक फेथ होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप, आपको किसी भी चीज़ पे फेथ नहीं आता कभी भी, तो it means आप बिल्कुल लोअर वाइब्रेशन में या बिल्कुल मूल धारा चक्र पे अपने जीवन को जी रहे हो, और वो भी ब्लॉक्ड है। तो उसको अनब्लॉक करने के लिए आपको रेकी लेवल वन बेसिक तो करना ही पड़ेगा। जैसे ही अनब्लॉक होता है तो आपका जो मैनिफेस्टेशन लेवल है वो नेक्स्ट लेवल चला जाता है। करना चाहते कोई भी कर सकता है, ऐसा नहीं है कि नहीं कर सकता, लेकिन होता क्या है कि रिजल्ट्स फिर वहीं मिलेंगे।
जहाँ चीज़ों के लिए जगह है। लॉ ऑफ अट्रैक्शन हमारी ही प्रतिध्वनि है। जो भी विचार, जो भी वाइब्रेशन हम यूनिवर्स में भेजते हैं, वो ही हजार गुना तेजी से हमारी वाइब्रेशन से मैच करके हमारे पास आती है। बस, ठीक है। तो इसीलिए कई बच्चों को मैंने ही, ऐसा नहीं है कि मैंने निकाला है, सिर्फ हाथ जोड़ के विनती करी है कि आप रेकी को प्रैक्टिस कीजिए, उसके बाद लॉ ऑफ अट्रैक्शन कीजिएगा। इस कोर्स की ऐसा नहीं होगा जो लोग पहली बार एलिजिबल होंगे वो रजिस्टर जो करवा देंगे, उसके बाद उसका कोई बाद में रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। इस कोर्स को रिकॉर्डिंग करके, है ना, आप सुन सकते हो जो जिन्होंने रजिस्टर किया है। लेकिन जो लोग पहले दिन मेरे साथ जुड़ गए हैं, दूसरे दिन जुड़ गए, पहले तीन दिन तक जो मेरे साथ जुड़ गए हैं वो ही रिकॉर्डिंग सुन सकते हैं। रिकॉर्डिंग बाद में आप खरीद नहीं सकते इसकी। इसकी स्पेशलिटी ये है, ये कोर्स बिकने वाला नहीं है, ये किसी की साधना है। इस कोर्स में आपको गहन उतरना है, इसे अपने जहन में उतारना है। इसे कोर्स भी नहीं बोलूंगी, इसे 21 दिन की महाविधि बोलूंगी मैं। तो सबसे मेरी ये विनती है, ये हमारा कोई ईगो नहीं है, हम किसी को बुरा नहीं फील कराना चाहते, हमारे भी कुछ संकल्प और नियम हैं। तो अगर किसी को लगता है कि एक परसेंट भी उनके भीतर ध्यान घटता है या उनको वाइब्रेशन फील होती है, स्पेशली जो लोग हीलर्स हैं उनके लिए वो सब लोग एलिजिबल हैं, लेकिन जो नॉन हीलर्स हैं और उन्होंने कभी ध्यान नहीं किया, उनके लिए लॉ ऑफ अट्रैक्शन के लिए उनको बहुत बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। इसके बराबर आपको रेकी भी प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तभी आपका जो वाइब्रेशन है वो यूनिवर्सल एनर्जी की फ्रीक्वेंसी से मैच करेगा, तभी आप मैनिफेस्टेशन कर पाओगे। मैंने अपने जीवन में अपनी स्पिरिचुअल जर्नी जो है वो यूनिवर्सल लॉ ऑफ अट्रैक्शन से ही पूर्ण करी है। गुरु की सहायता ज़रूर ली है, बिल्कुल ली है, लेकिन ये एक ऐसी विधि है जो बुद्ध भगवान का रास्ता बनी थी।
इसका निर्माण बुद्ध भगवान ने स्पिरिचुअलिटी में किया था सबसे पहले। इस कोर्स को बड़ा ही स्पिरिचुअल तरीके से किया जाएगा, इसके कुछ नियम हो गए, इसीलिए ये बसंत पंचमी का दिन हमने शुभ मुहूर्त डिसाइड किया है। ठीक है, तो अभी कुछ बच्चों के प्रश्न हैं, let's see ये चार पांच बच्चे कौन होते हैं लकी वंस जिनके मैं प्रश्न अभी ले सकती हूँ। फटाफट से हैंड रेज होने शुरू हो गए हैं। चलिए, हाँ स्वाति।
भाई शॉर्ट शॉर्ट में रखना, दो तीन रखना, मैम की एनिवर्सरी है भाई, ये भी ध्यान रखना। वो तो ठीक है कि इनके हस्बैंड खुद इनसे ज्यादा अ, मतलब ध्यानी है, वो भी एक ध्यानी है। इनको मैम ब्लेस्ड हैं कि इनको जो लाइफ पार्टनर मिला है, है ना, सेम एनर्जी का मिला है, तो वो उनकी रिस्पेक्ट करता है। लेकिन फिर भी ये हमारा एक अच्छा कपल है, तो इनको हम ज़्यादा आज बिजी नहीं रखेंगे। तो ती, मैं दो तीन क्वेश्चन ले लीजिए आप, कोई बात नहीं, आप ज़्यादा नहीं करेंगे परेशान, नेक्स्ट टाइम आपको बुलाएंगे।
बिल्कुल, हाँ बिल्कुल बिल्कुल। हाँ स्वाति आ जाओ बेटा।
माँ प्रणाम।
प्रणाम स्वाति।
बहुत दिनों से आपकी याद आ रही थी, आज आप आ गए। आपको बहुत बहुत शादी की सालगिरह की मुबारकबाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका बंधन ऐसे ही बना रहे, बहुत गहरा होता जाए, जन्मों जन्म तक गहरा होता रहे। बस आपकी बहुत याद आ रही थी, मुझे बहुत अच्छा लगा आज आपको देख के। Thank you so much.
बहुत बढ़िया स्वाति, कैसी हो तुम? ठीक हो?
मैं ठीक हूँ, आप कैसी है?
बहुत, मैं बहुत आनंद में, बहुत बढ़िया। परमात्मा बहुत प्रेम दे रहा है।
जी माँ।
<laughs> चलिए बहुत बढ़िया स्वाति। कोई प्रश्न है स्वाति आपका कोई?
नहीं माँ, बस आपको बधाइयाँ देनी थी। प्रश्न तो अगले वेबिनार में करेंगे, आज आपको टाइम वेस्ट नहीं करेंगे।
<laughs> बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बेटा।
आपको बधाइयाँ देनी थी।
हाँ जी, लव कुश आ जाओ।
जय श्री कृष्ण।
जय श्री कृष्णा लव कुश, कैसे हो बेटा?
हैप्पी मैरिज बढ़िया।
Thank you, thank you.
आप कैसे हैं?
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
अच्छा ठीक।
और कोई प्रश्न आपका?
नहीं मैं अभी कोई कुछ नहीं है आप।
नहीं, अगर है प्रश्न तो पूछ सकते हैं, सर ने तो बोला, लेकिन हाँ अगर मन में कुछ है तो जरूर पूछ सकते।
नहीं मैं अभी कुछ नहीं है अभी।
चलिए बहुत बढ़िया, बहुत प्रेम आपको मेरी तरफ से। हाँ जी, नेक्स्ट कौन है?
ओके।
आंचल, कैसा है योगी?
जय श्री कृष्णा मैम, कंग्रेचुलेशंस।
हाँ बहुत बहुत धन्यवाद बेटा, कैसे हो आप?
मैम मैम बहुत बढ़िया, आज तो ज्यादा ही हो गया।
हाँ।
मैम पता है, मेरे मैं कार्ड शफल कर रहा था दो तीन बार से, एम्प्रेस आया जा रहा था, एम्प्रेस आया जा रहा था, और मैंने देख के बोला यार ये तो मम्मी का कार्ड है।
<laughs>
अरे लिटरली फिर सर ने अनाउंस कर दिया कि आप आ रहे हो। मैम लिटरली मैं शौक हो गया।
वाह योगी जी, हमें एम्प्रेस बना दिया आपने। बहुत बढ़िया, बहुत सारा प्रेम आपको, और अच्छे लग रहे हो।
Thank you ma'am, thank you ma'am.
हम्म, तुम्हें देख के ना मुझे नोबिता याद आ जाता है, डोरेमोन वाला। बहुत बढ़िया। अभी तुम्हारा मन कैसा है?
Ma'am अब तो फिलहाल सही है, मतलब बैलेंस है अब मेरा, कंट्रोल कर लेता हूँ अपने आप को।
बैलेंस है ना? अरे कोई बात नहीं, अपने मन को ना लोहे का बना लो,
Yes ma'am.
है ना, लोहे का बना लो, ठीक है?
Yes ma'am.
Jelly form से बाहर आ जाओ।
Okay ma'am. And ma'am आज हेयर्स बहुत बढ़िया लग रहे हैं आपके, बहुत प्यारे।
<laughs> अच्छा। चलो बहुत बढ़िया। हाँ जी, अभी हाँ, प्रणाम बेटा।
Thank you ma'am, thank you.
निर्माली, हाँ जी बेटा आ जाइए।
जय श्री कृष्ण मैम।
जय श्री कृष्णा, जय श्री कृष्णा बेटा।
हाँ, मुझे ये अच्छा लगा कि आप भी हनुमान जी को भाई बना के रखा है और मैंने भी राखी पहना के उम, भाई बनाया उसको। इसीलिए शायद अब जो उम, जब से राम मंदिर निर्माण हुआ है ना, तब से मैं वो गोल्डन कलर का गेट देख रही थी सपनों में।
अच्छा। हाँ।
और उम, बाद में मैंने फेसबुक के न्यूज में देखा, हाँ वो वो तो गोल्डन कलर का है।
अच्छा।
और एक दिन तो हनुमान जी ने भी दर्शन दे दिया मन- उम, प्राण प्रतिष्ठा के बाद। और उसके उम, अ, दूसरे दिन ही लक्ष्मण जी का वो जो सांप वाला है ना वो आ, हाँ हाँ, विष्णु ने जो जहाँ ले सोया जैसा था, ऐसा दिया में एक चिन्ह बन गया।
हाँ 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 हाँ। हम्म। हम्म,
दिया के जो जोत है ना, हाँ उसमें ऐसे अ, सांप जैसा एक बन गया और वहां पर विष्णु जी जैसे
बहुत बढ़िया। हम्म।
है ऐसे, और एक ओम जैसा भी सिंबल है और एक गणेश, और वहां पर ही शिवलिंग जैसा भी एक चिन्ह बन, बन गया। और आज आपको आपने जब बोल दिया ना हनुमान जी को ऐसे भाई बना, तब मुझे ऐसा पता, मैं तो ये सोच रही थी ये क्यों बना, क्यों बन गया, अयोध्या वहां है और मैं असम की हूँ, तो यहाँ ये कैसे बन गया।
बहुत बढ़िया। हम्म।
आज मुझे पता चल गया, शायद उम, भैया बनाया था ना इसीलिए देखा।
<laughs> देखिए, अ, ये अ, एक चीज मैं आपको सबको बताती हूँ, इसके पीछे भी एक बहुत बड़ा रीजन है।
हाँ।
अ, मेरा जो रियल ब्रदर है वो मंगलवार के दिन ही पैदा हुआ है और वो हनुमान जी की ही then है, उसे बड़ी ब्लेसिंग से लिया गया था। तो मेरे फादर ने, अ, काफी मंगलवार वो मंदिर में गए, उन्होंने व्रत रखे तो मेरा भाई पैदा हुआ। और इस पूरे सवा चार बजे जब, अ, हनुमान जी को प्रसाद लगता है शाम को, उसी समय मंगलवार के दिन वो पैदा हुआ था। तो मैं जब वो नहीं था तो उससे पहले भी मैं हनुमान जी को राखी बांधती थी। कई लोग को है ना लड्डू गोपाल को बांधते हैं, तो मैं हनुमान जी को, मुझे, मैं छोटे होते भी ना फैंसी ड्रेस में हनुमान बनती थी, मुझे हनुमान जी बड़े अट्रैक्टिव लगते थे। <laughs> तो इसीलिए मेरे सबसे बड़े भाई जो हैं वो हनुमान जी हैं।
हाँ।
और जैसे कि ये सैटर्न ईयर है, ये सबके लिए एक रेमेडी है, स्पेशली फीमेल्स के लिए। अगर उनको लगता है कि उनके करियर में या उनकी किसी भी चीज़ में रुकावट पे रुकावट आ रही है, उनकी शादी अच्छी नहीं चल रही है, तो सबसे अच्छी रेमेडी ये है कि किसी भी मंगलवार के दिन जाके हनुमान जी को समर्पण करे, उनको राखी बांधे और उनको बोले हमारे जीवन से सारे संकटों को दूर करें।
हम्म,
ये बहुत बहुत अच्छी रेमेडी है और ये कोई भी कर सकता है, अकेली फीमेल नहीं मेल भी कर सकते हैं, क्योंकि बड़े बड़े बुजुर्गों की सपोर्ट, बड़ी एक है ना ब्रदरली सपोर्ट सबको चाहिए, एक मार्गदर्शन जो दे आपको, तो आपको ऐसे ही रूप में कोई ना कोई ऐसे ही रूप में आपको आपके जीवन में मिलेगा, कोई भी मिलेगा, गुरु के रूप में मिलेगा या कै-, कैसे भी मिलेगा।
हाँ। हाँ। हाँ।
ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया।
हाँ, ठीक है।
हाँ जी, तो, अ, प्रवीण आ जाइए। अच्छा, ये एक कौन बोल रहा है हमारी भी एनिवर्सरी है, ये कौन है?
जय जय श्री कृष्णा मैम।
अच्छा अच्छा, स्वाति की भी है। स्वाति वेरी गुड, कंग्रेचुलेशंस, बहुत बढ़िया। हाँ जी प्रवीण जी बोलिए।
अ, जय Shri Krishna ma'am.
जय Shri Krishna Praveen।
Happy marriage anniversary ma'am आपको।
बहुत बहुत धन्यवाद प्रवीण, बहुत बहुत धन्यवाद।
अ, मैम मेरा क्वेश्चन था थोड़ा, मैं मेरा हेल्थ का इशू रहता है, हेल्थ सही नहीं रहती है तीन चार साल से, और थोड़ा कैरियर में भी प्रॉब्लम आ रही है, तो कैरियर नहीं सिलेक्ट कर पा रहा हूँ और करता हूँ तो वहाँ पे कुछ ना कुछ डिस्टरबेंस आ जाती है, छोड़ देता हूँ फिर।
हम्म, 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 हम्म। तो, अ,
और थोड़ा अगर गुस्सा भी बड़ा ज्यादा जल्दी आ जाता है और ज्यादा आता है।
हम्म, हम्म,
फैमिली में भी पेरेंट्स से और वाइफ से भी, ऐसे दिल में तो कुछ नहीं है पर गुस्से में बोल देता हूँ।
हम्म। देखो, गुस्से की सबसे बड़ी रेमेडी पता है क्या होती है? जैसे किसको गुस्सा ज्यादा आता है, है ना, जिसका मंगल खराब हो या जिसका राहु एफ्लिक्टेड हो, ठीक है।
जी।
ज्यादातर दिमाग घुमाने वाली चीजें जो होती हैं वो इसलिए होती है। तो सबसे बेस्ट उपाय यही है कि मंगलवार को जाओ और खूब साना गुलदाना जो होता है ना, बांट दो लोगों में, खाना नहीं है खुद, ठीक है। उससे क्या है, गुलदाना जो होता है, है ना, मंगलवार को जो ब-, बदाना नहीं बनाते हैं रेड कलर का गुलदाना, हाँ, वो बांट दो लोगों में।
कौ, कौन सी चीज में? हाँ, जी मैम, जी मैम। हाँ जी।
जितना बांटोगे उतनी मंगल एनर्जी जो है वो बैलेंस होगी, ठीक है, सब चीजें ठीक होंगी।
जी। जी मैम।
हनुमान जी के पास सब चीजों का हल है, सब चीजों का हल है, सुपर पावर है वो।
जी। किसी ने मेरे को वो, किसी ने मेरे को हनुमान चालीसा का पाठ करने के लिए बोला था, पर मैंने वो किया तो उसके बाद मेरे को एग्रेसिवनेस ज्यादा बढ़ गई, तो फिर इसलिए मैंने बंद बंद कर
हाँ, वो ज्यादा आती है। आपको, आपको मंगल एनर्जी को बढ़ाना नहीं है, आपको उसे बैलेंस करना है, उसको बांटना है, बैलेंस करो।
जी। जी।
अगर आपने पत्री किसी को दिखाई होगी, या तो आप मांगलिक होगे, या आपका जो शनि है सैटर्न जो है वो थोड़ा एफ्लिक्टेड होगा, कुछ ना कुछ ऐसा जरूर होगा, इसीलिए आपको इतना गुस्सा आता है, एग्रेसिव हो आप।
जी मैम अ, अ, शनि की महादशा है और शनि लगन में है।
हाँ,
हाँ मार्केश है जी।
ठीक है, हाँ ठीक है, तो बेस्ट उपाय है हनुमान जी। ठीक है, चलिए, हेल्थ के लिए भी, हर चीज के लिए, संकट मोचन नाम तुहारो।
जी मैम, हेल्थ के लिए मैम। तो कैरियर
ठीक है, समझ गए?
मैम एक बात पूछना चाहता था मैं, बस लास्ट, कि मैम कैरियर में क्या फील्ड चूज करूँ, क्योंकि दो तीन साल से मैं अकल्ट की तरफ ज़्यादा थोड़ा अट्रैक्ट हो रहा हूँ, तो मैं अकल्ट को फ्यूचर एज ए अपना कैरियर बनाऊँ या किसी और को, ये यही था मैम।
हम्म। हाँ। देखो, देखो एक चीज मैं तुम्हें बार बार बोलूंगी, जब आप स्थिर हो जाएंगे ना, स्टेबल हो जाएंगे, तब आप हर चीज को चूज कर सकते हो।
जी जी मैम।
जब हम किसी भी चीज को चूज नहीं कर पाते तो ये हमारा सैटर्न और सन का रोल होता है इसमें बहुत बड़ा।
जी,
हमारा आत्मविश्वास क्या है, हमारा सूर्य, कॉन्फिडेंस क्या है, ठीक है।
जी,
तो अपने फादर से या मतलब पिता की तरह जो लोग हैं, है ना, ऐसा कोई गाइड पकड़ो। अगर नहीं वो कर सकते तो Nagesh sir the best option है तुम्हारे पास। नागेश सर के सामने समर्पण कर दो, वो तुम्हारी कुंडली भी देखेंगे, ठीक है, और तुम्हें रास्ता भी दिखाएंगे। उनसे अच्छा गुरु नहीं मिल सकता। मैं भी कुछ नहीं हूँ उनके सामने, ऐसे ऐसा हाथ है उनका, बड़े भाई की तरह तुम्हारे सर पे हाथ रखेंगे, ठीक है।
अरे मैडम इतना ना फंसाओ, मैं खुद इनसे पीछा छोड़ना चाहता हूँ।
ठीक है।
भैया मैं कुछ भी नहीं हूँ।
<laughs>
ये मैम ना ऐसी तारीफ कर रही है मेरी, मैं तो कहता हूँ सीधा सीधा कृष्णा को पकड़ लो बस, क्योंकि मैं जो भी तुम्हें देता हूँ उनसे लेकर देता हूँ। पर एक इंसान की फितरत आपको पता है ना, कभी भी कभी भी इंसान क्या होता है ना, थोड़ा सा लालच में आ सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल, तो नागेश सर को छोड़ना नहीं, ठीक है।
हो सकता है मैं उनसे लेके लालच में कुछ अपने पास रख लूं और उसके बाद तुम्हें कुछ रख कर दूं बाकी।
<laughs>
ठीक है,
जी मैम,
देखो
तो भाई सीधा
thank you मैम.
कोई ना कोई ऐसी, हाँ, कोई ना कोई ऐसी हेल्प कर
कृष्णा को पकड़ लो। हमारी सक्सेस का राज देखिए, कोई आपको अपनी सक्सेस का राज नहीं बताएगा, हम बताते हैं
बताते, सही बात है। परमात्मा के आगे समर्पण जो है वो ही हर खुशहाली का, आनंद का, तरक्की का, जिसे भी जिस नाम से भी तरक्की आप जिसको बोलते हो, पैसे को तरक्की बोलते हो, खुश रहने को बोलते हो, आनंद में रहने को बोलते हो, हमारी तरक्की की परिभाषा अलग है, है ना।
बस।
अगर हम स्पिरिचुअल टूर्स पे जा रहे हैं, ध्यान घट रहा है, तो हमारे लिए तरक्की वो है, ठीक है। तो जैसी भी तरक्की चाहिए ना उसके लिए ना, है ना, हेडक्वार्टर में जाओ, सबसे बेस्ट है। फिर हेडक्वार्टर में ना वो अपने जो एमडी या सीईओ रखे होते हैं, नागेश सर जैसे, वो उनके पास भेजता है आपको, तो आप सही जगह पे हो।
नहीं भाई नहीं, मेरे मेरे को मत पकड़ना, माँ योगा लक्ष्मी को पकड़ लेना, वो जल्दी तार देगी, मैं तो कहाँ तार पाऊंगा तुम्हें।
ठीक है, thank you.
<laughs> ठीक है, क्या ना कि एक हीलर आपको जल्दी से कनेक्ट करा सकता है उस डिवाइन एनर्जी से।
हाँ
ओके, तो मैं तो आपको ज्योतिष या
प्रवीण, एक बार सर को चार्ट दिखा।
जी मैम।
न्यूमरोलॉजी, टैरो, इनसे, इनके थ्रू आपको शायद कनेक्ट करा पाऊंगा, लेकिन एक हीलर ना आपको डायरेक्ट कनेक्शन जुड़वा सकता है उस डिवाइन से। तो अगर आप डायरेक्ट जुड़ना चाहते हो तो सीधा माँ से जुड़ो, योग लक्ष्मी मैम से जुड़ो, और
जी।
<laughs>
कहीं ना कहीं फिर आपको कृष्ण डायरेक्ट ये जुड़वा देंगे।
मैम मैं आपका लॉ ऑफ अट्रैक्शन ज्वाइन कर सकता हूँ क्या? एलिजिबल हूँ?
हाँ, आप एक बार Dr.Nagesh से कंसल्टेंसी ले लो एक बार सर, आप एक बार।
ऐसा नहीं होगा, सिंपल आपको अपनी पिक भेजनी होगी। कभी ऐसा होता है ना मैम को
ठीक।
हाँ।
कुछ डाउट होता है तो ये पिक मंगाती है, इनका क्या क्राइटेरिया मुझे भी नहीं पता भाई, सच्ची में।
हाँ।
जी।
<laughs> देखिए पता है, हाँ।
आप पहले ट्वेंटी वन हंड्रेड देखिए, सभी को हमने क्या बोला है, इसलिए हम आपका आपकी ना पूरी फीस भी नहीं ले रहे हैं, किसी से, किसी से नहीं ले अब तक।
जी।
हम क्या कहना है, आप अपना रजिस्ट्रेशन कराइए सिर्फ इक्कीस सौ रुपये से,
ठीक है। जी।
हाँ।
ट्वेंटी वन हंड्रेड से। तो मैम को जैसी कोई रजिस्ट्रेशन आता है, मैं मैम को पिक भेज देता हूँ, नाम भेज देता हूँ, जो भी डिटेल मेरे पास होती है वो भेज देता हूँ।
ठीक।
उसका मैम चूज करती हैं। अब मैम एक दिन में देखें, दो दिन में देखें, उसके बाद वहां से आता है कि नहीं इसको रखना है, इसको निकालना है। अब क्या इनका क्राइटेरिया मुझे नहीं पता, मुझे भी नहीं पता ये कैसे चूज करती हैं।
देखिए, मैं बार बार सबको बोलती हूँ कि जब हम उस जगह पे बैठे होते हैं ना, तो हम नहीं होते, कोई और होता है, कुछ और घटता है। मतलब योग लक्ष्मी भी नहीं होती है, तब कुछ और होता है। तो इसीलिए उस समय की वाइब्रेशन अलग होती है जब हम ध्यान में बैठते हैं, तो उस समय जो भी हमें ऊपर से आदेश आता है तो हम उसी उस पे आते हैं। ठीक है, तो इस समय तो नहीं मैं आपको कुछ बता पाऊंगी क्योंकि मेरी कॉर्ड्स अभी सबसे कनेक्टेड नहीं है।
जी।
आप अपनी फोटो भेजना और एक बार आप Dr.Nagesh से भी कंसल्टेंसी ले लो, ठीक है, उसके बाद फिर कोई बात नहीं, ठीक है, फिर देखेंगे।
जी मैम। ठीक। ठीक, thank thank you ma'am.
अच्छा।
ठीक है, देखिए सबसे पहली बात है कि किसको मैम रखेंगी किसको नहीं रखेंगी मुझे भी नहीं पता होता, सच्ची कह रहा हूँ। वो लोग पूछते हैं सर मेरा नंबर आ जाएगा, भाई मुझे क्या पता है, हो सकता है मेरा ही नंबर ना आए। <laughs> मैं तुम्हारा क्या होता हूँ, मैं खुद डाउट में हूँ कि शायद मेरा भी नंबर आएगा नहीं आएगा, मुझे भी नहीं पता। ठीक है, तो ठीक है, ऑब्वियसली मतलब एक सिस्टम पढ़ाना है तो हमें, जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ कि कुछ मोडालिटी ऐसी हैं, जैसे मैम की कुछ कोर्स हैं या हमारे कुछ कोर्स हैं, हम वो पैसे के लिए नहीं करते। जैसे हम आपको कहते हैं ना ज्योतिष, ज्योतिष हम कभी पैसे के लिए नहीं पढ़ाते, यकीन मानिएगा। अगर पैसे कमाना है ना तो हमारे पास सेवेंटी प्लस, सत्तर, सत्तर से ऊपर कोर्स है हमारे पास, उससे बड़ा अच्छा पैसा हम कमा लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कुछ कोर्स मैम के हो गए, हमारे हो गए, वो हम अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए पढ़ाते हैं आपको। हमारी रिसर्च है, जैसे मैं ज्योतिष हम हर किसी को नहीं पढ़ाते, क्योंकि हमें पता है ज्योतिष का मतलब है कि हमने जो साधना की हुई है वो साधना आपको दे रहे हैं। जैसे मैम ने बोला ना law of attraction, law of attraction is not a course, ये कोई कोर्स नहीं है, ये साधना है।
वो साधना मैम आपको देने वाली है, तो ऐसे तो ना दे देंगे किसी को भी, कोई भी आए वो ले जाए। तो हमें ये देखना है कि पात्र अगर ठीक है तो देंगे, नहीं है तो नहीं देंगे भाई। अब सोचो एक, एक, एक बात सोचो,
खाली होना, खाली होना जरूरी है पात्र। अगर खाली ना हुआ तो मैं डालूंगी तो फिर आपको फेक।
हाँ और वो क्या मतलब वो ठीक है, मैम का क्राइटेरिया क्या है मैंने भी नहीं पूछा मैम से, क्या वो खाली पात्र है, ईगो में है, क्या है, मैम का अपना क्राइटेरिया है, ठीक है।
हाँ तो वो अ- हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हम तो ये सिंपल ही कहते हैं, अगर हमने बीस लोगों को रिजेक्ट किया है, सोचो अगर मैं कमर्शियल एंगल से सोचूं इसको, तो मैंने कितने रुपए को ठुकरा दिया। ग्यारह हजार प्लस जीएसटी लगा लो, मोटा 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 साढ़े बारह हजार।
पैसा नहीं है पैसा नहीं है।
नहीं, मैं तो एक बात कह रहा हूं, अगर हम कमर्शियल होते तो हम तो ये कहते ना भाई कौन पैसे को, मतलब अगर मैं ढाई लाख रुपए ठुकरा चुके हैं हम कि हमें नहीं चाहिए, हमें नहीं पढ़ाना, कोई प्लेटफॉर्म अगर एक रुपए को मना कर दे कभी तो बता देना, कहते हैं हमें क्या फर्क पड़ता है, पैसे आ रहे हैं ना आने दो। और हमने लोगों की फीसें वापसी की हैं, भैया तुम एलिजिबल इस बार नहीं हो, आगे कभी तुम्हारी भक्ति होगी, तुम रेकी में आओगे, मैम से कनेक्ट होगा तो हम तुम्हें सिखाएंगे, हम नहीं सिखा रहे।
<laughs>
इसीलिए मैम की क्लास में वो बैठता है जो एलिजिबल होता है, हम वरना पैसे वापसी कर देते हैं। सोचो ढाई तो भी वापसी कर देते
ते हम भी नहीं चुनते उसे, ऊ- ऊपर सुप्रीम पावर चुनती है। हर कोई नहीं बैठ सकता हमारी क्लास में, कोई ना कोई ऐसी अड़चन आएगी कि वो बैठ ही नहीं पाएगा।
हैं। इसलिए सक्षम जब ज्योतिष पढ़ाता है, है ना, हमने, हमने वो पढ़ाया था भृगुनंदी नाड़ी, जिसकी तीस हजार फीस थी, थर्टी थाउजेंड। सोचो पहले तो मतलब पूरे बैच को उसने मना कर दिया सक्षम ने, सर मैं इस बैच को नहीं पढ़ा रहा, सबकी फीस वापसी कर दो। सोचो हमने पांच छह लाख रुपए जो बैच था, हमने सबके बोल दिया भाई साहब अपनी फीस वापसी ले लो, हम नहीं पढ़ा रहे तुम्हें, हमें पैसे का लालच नहीं है, पैसे कमाना तो हमारे पास बड़े सोर्स हैं, वहां से पैसा कमाना है, ज्योतिष से पैसा नहीं कमाना। फिर सबने सॉरी सॉरी बोला, क्योंकि वो होमवर्क दे रहा है, तुम काम नहीं करके आ रहे यार, ज्योतिष हमारे लिए साधना है और तुम ज्योतिष में मतलब मजाक समझ के आ रहे हो। हमने बोला हम किसी को पढ़ाएंगे नहीं, सबको निकाल रहे हैं। ओपनली सक्षम ने बोल दिया, सबने सॉरी सॉरी बोला कि सर नहीं अब काम करेंगे, ठीक है। फिर उसके बावजूद भी हमने दो तीन लोगों को निकाल दिया।
मेरी क्लास में से भी हुआ है सर, मैंने भी दो लोगों को।
आपकी क्लास में भी एक दो बार ऐसा हुआ।
हाँ बिल्कुल, किसी ने बोला था कि she is very rude. मैं रू, रूड की बात नहीं है, कई बार गुरु को है ना क्या कहते हैं, कई चीजें सिखानी पड़ती हैं, ऐसा रूप भी दिखाना पड़ता है, क्योंकि हमारे भी कुछ संकल्प हैं, हम संकल्प के साथ ही पढ़ा।
अभी अभी सोचो कोई पैसे के लिए मना करता है, अच्छा किसी और प्लेटफॉर्म पर बोल के देखना सर पैसे कर रहे हैं और फिर काम ना करना, तो वो कहेंगे हमें क्या मतलब, तुम पढ़ो ना पढ़ो हमें क्या मतलब। वो पैसे वापसी करता है कोई? कोई नहीं करता। एक बार कहीं बेच के देखना एक रुपया भी, वो एक रुपया वापसी नहीं करेगा।
हम आपकी पूरी फीस वापसी करके कहते हैं भाई नमस्ते जाओ, आप एलिजिबल नहीं।
अच्छा, मेरी क्लास में मैंने एक ही बच्चे को लॉ ऑफ अट्रैक्शन में, अ, क्या कहते हैं स्पॉन्सर किया है। अभी मैंने जिसको किया है मुबीना को किया है, जो पाकिस्तान से है, क्योंकि <laughs> अम्मी <laughs> कैसी हो अम्मी? सर देखो ये क्या कर रहे हैं बच्चे, देख रहे हो आप?
हाँ हाँ देखना
तो अ, क्यों करते हैं हम? क्योंकि हमें सोल से पता चलता है, हमें ध्यान से पता चलता है कौन बच्चा हमारे साथ किस तरीके से जुड़ा हुआ है, है ना, किसकी एनर्जी जो है वो कंसीविंग एनर्जी है। अब जो बच्चा जो है इस भाव से जुड़ा है जिसका पात्र बिल्कुल खुला है और खाली है, है ना, तो हम बहुत इजीली सब अच्छाइयाँ जो परमात्मा के द्वारा दी जा रही है, हर तरह की वाइब्रेशन वो रिसीव कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, है ना। तो इ- इसीलिए कई बच्चों को हमने रोक दिया है। ऐसा नहीं है कि वो बैन किया है, रोक दिया है कि अभी आपका समय नहीं आया है। तो अगर किसी को भी, आप में से किसी को भी हम मना करते हैं तो प्लीज बुरा मत मानना, उसके लिए आपको मेहनत करनी है, अपनी अंतर यात्रा की शुरुआत करो, उस उसमें मैं आपका पूरा साथ दूंगी।
बुरा नहीं मानना।
पांच दिन रेकी के निस्वार्थ भाव से आप सब लोगों के लिए मैं समर्पण करती हूँ, उसमें मेरे साथ आप भी समर्पण करो उस सुप्रीम पावर के आगे। और उसके बाद देखो इक्कीस दिन अपने आप को कभी देखे तो देखो, दुनिया के लिए भागे फिरते हो, उसने बुला लिया, इसने बुला लिया, कभी अपने लिए इक्कीस दिन में बीस मिनट निकालो, उसके बाद देखना आप वो नहीं रहोगे जो आप हो, आप कुछ और ही बन जाओगे जो वो चाहता है। ठीक है, तो अभी मैं सर एक बार अनम्यूट कर रही हूँ अम्मी को। अम्मी हाँ, ये कहाँ से ले आई? हाँ।
मेरे बेटी की शादी की मुबारक, सौ सौ मुबारक अल्लाह
<laughs> हाँ मुबारक।
मैम आप यकीन करो अम्मी फौरन भागी गई है, केक नहीं मिला, अम्मी पेस्ट्री उठा के ले कि मैंने केक काटना है।
मेरी बेटी की शादी की सौ सौ हजारें करोड़े मुबारकें तुझे। अल्लाह तुझे खुशियां दिखाए, अजय तेरे बच्चों के तुझे सेहरे दिखाए, अल्लाह तुझे जिंदगी दे, लंबी जिंदगी दे, अल्लाह तुझे ढेरों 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 खुशियां नसीबों में हो।
<laughs>
मैम यहाँ पे दस बजे ना दुकानें हो जाती हैं बंद, वरना वाकई केक मंगवा लेते। अब कैंडल नहीं थी मेरे पास तो मैंने भी मंगवा ली।
हाँ, पाकिस्तान, पाकिस्तान से केक आया मेरे लिए। <laughs> वाह भाई वाह।
ये ये मेरी लक्ष्मी मैम काट रही है ना।
हाँ अम्मी, अम्मी आज आपको खिलाती हूँ किसी से मैं। ये देखिए, ये स्वामी आनंद राज हैं, तो <laughs> आइए ये सब
आ, एक मिनट मैम, एक मिनट मम्मी की तरफ करती हूँ, एक मिनट मैं, मेरी तरफ है कैमरा, एक मिनट।
ये ये पहले आज मिली है, जो हमारा कपल है आज, पहले इनके रूबरू कर कीजिएगा आप।
ये, ये मेरी बेटी, मेरी बेटी लक्ष्मी मैम की खुशी के लिए ये खुद ही काट रही है, ये मेरा बेटा काट
हैप्पी
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
रहा है। मैंने
happy anniversary ma'am, happy anniversary.
सब लोग खुश रहिए, बहुत बहुत इस प्यार के ही हम भूखे हैं।
चलिए सभी अभी हमारे साथ मैम के हस्बैंड आ गए हैं, तो सभी एक बार हैप्पी एनिवर्सरी एक बार फिर से बोल दीजिए सभी को, मैंने अलाउ किया है।
Happy anniversary ma'am, happy anniversary sir.
Happy anniversary
Anniversary sir ji.
Anniversary sir.
बहुत बहुत धन्यवाद अम्मी।
राधे
सबसे पहले
सर मेरा फोन उठा लो प्लीज।
Happy anniversary sir.
Thank you Garima, Thank you Garima, धन्यवाद।
Happy anniversary ma'am.
मैम आपको मुझे आशीर्वाद दीजिए, कल मेरी भी एनिवर्सरी है।
सभी को मेरी तरफ से बहुत सारा प्रेम, सभी।
चलो मैम आप अपने आप को अनम्यूट कर लेना प्लीज।
बहुत बहुत धन्यवाद सभी को, सभी को।
चलिए जी, ये कपल है आज का जो स्पॉटलाइट कपल है हमारा।
जी।
<laughs> ठीक है, और ये अभी आपने मैम सुना है, जिस दिन आप रात को सुनेंगे, ये भी बहुत बड़े ध्यानी है। ठीक है, इनकी भी अपनी एनर्जी है।
परमात्मा की कृपा है स्वामी जी।
भगवान ने चाहा तो बहुत जल्दी आप इनको भी astrogalaxy में पाएंगे और ये भी कुछ ना कुछ आपको ब्लेसिंग देते नजर आएंगे। चलो जी, बहुत अच्छे कपल लग रहे हो, गॉड ब्लेस you सभी की तरफ से।
सब वो करने वाले हैं। ठीक है sir, please continue, all the best everyone.
हमारे हमारे बहुत सारे स्टूडेंट हैं हजारों, तो उनकी तरफ से मैं सभी को, सभी की तरफ से आपको विश करता हूँ कि भगवान करे आपको लंबी उम्र लगे, आपकी शादी की उम्र तब तक हो जब तक ये सृष्टि है, और आप ऐसे ही मुस्कुराते रहें और सभी का प्यार, सभी की तरफ से ब्लेसिंग।
बहुत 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 धन्यवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद। अभी एक बच्चा बोल रहा था कि मेरा प्रश्न जरूर ले लेना। अम्मी I love you, आपको मेरी तरफ से बहुत बहुत सारा प्रेम। इन छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों को जो नाच रहे हैं, इनको मेरी तरफ से जोर से हक कर दो, ठीक है। गॉड ब्लेस you बच्चों, हाँ गॉड ब्लेस you. सब लोग केक खाओ। हाँ मैंने खा लिया, अब आप मेरी तरफ से खा लीजिए। <laughs> ये, ये, ये हमारी भूख है, ये, ये जो प्रेम है ना, ये बांध के रखता है हमें सबसे। हमें कहते हैं ना कि पैसा, पैसा इंसान कोई भी कैसे भी कमा सकता है, पैसा सब कुछ नहीं होता है। ऐसा ही चाहिए कि सब लोगों की जो वाइब्रेशन है, एक वाइब्रेशन होके जब उस परमात्मा को पुकारती है या कोई चीज को मैनिफेस्ट करती है, तो वो बहुत जल्दी से। आपको एक कहानी सुनाती हूँ। बुद्ध भगवान जब जाने वाले थे ना, तो सभी ने एक ही फ्रीक्वेंसी में ध्यान किया था। जब एक फ्रीक्वेंसी में ध्यान किया तो कितने ही उनके भिक्षु थे जो एक ही समय पे एनलाइटन हो गए थे, just because of law of attraction. सोचो अगर वो कर सकते हैं, हम क्यों नहीं कर सकते हैं।
समझे? चलिए, एक बच्चा था जो कह रहा था प्लीज मेरा प्रश्न ले लो। कौन है वो? किसी मेल बच्चे की आवाज थी। किसका, किसकी आवाज थी? एक तो जिसको भी हैंड रेज करना है वो स्क्रीन को, अब मैं सिर्फ दो प्रश्न लूंगी, उसके बाद आप सब लोग कंटिन्यू करेंगे। एक बार मोनिका आ जाओ आप बेटा।
जय श्री कृष्ण मैम।
जय श्री कृष्ण मोनिका।
मैम अ, वैसे बहुत लकी हूँ आज कि फर्स्ट उसमें भी मेरा क्वेश्चन ले लिया, आज आपसे मेरी फर्स्ट मीटिंग ही है ये, तो I am very lucky, happy anniversary.
बहुत बढ़िया Monika, बहुत बहुत धन्यवाद मोनिका।
हाँ जी मैम, बहुत अ, आपके फेस में ना एक अलग ही चार्म है। <laughs> मुझे बहुत अट्रैक्ट कर रहा है आपका फेस, बहुत ग्लोइंग है या एनर्जी ऐसी है आपकी जो।
<laughs> यस।
हाँ जी। अ, मैम मैं इन्हें एक्चुअली ना ऑकल्ट में मैं फर्स्ट टाइम एंटर हुई हूँ और अ, मुझे बहुत अच्छा सा लग रहा है इसको स्टडी करके। और स्पिरिचुअल मैं हूँ, मैं भगवान की तरफ भी डिवोटी हूँ और मैं किसी जो गरीब होते हैं या जो मतलब जो नीडी पर्सन होते हैं उनकी तरफ भी मेरा ज्यादा अट्रैक्ट जाता है।
तुम्हें परिवार रोक रहा है मोनिका, बस कहीं ना कहीं परिवार ही बाधा बन रहा है और कोई बाधा नहीं है।
अच्छा, तो मैम मैं इस इसमें इस जर्नी को मैं कर पाऊंगी जैसे मैं ये अभी ऑकल्ट की।
हाँ, जैसे भी, हाँ बिल्कुल, जैसे भी परमात्मा करवाना चाहता है उसे करो, थोड़े थोड़े, चाहे कीड़ी की चाल चलो, लेकिन चलो जरूर। पता नहीं वो क्षण कब आ जाए। मैं सबको बोलती हूँ रुकना नहीं है, धीरे धीरे चलो, चाहे कछुए की चाल चलो, ठीक है। और अति मत मचाओ किसी भी चीज की। आज ध्यान घटा तो मैं सब कुछ छोड़ छाड़ के घर से बाहर चली जाऊंगी, ये कर दूं, नो, मिडल वे,
ओके।
है ना। इस हिसाब से हर चीज को ना बैलेंस तरीके से करो, ठीक है। अति भी मत मच, भाव में रहो, बिल्कुल रहो, लेकिन इतना भी अति मत ना मचाओ कि बिल्कुल घर वाले अगेंस्ट खड़े हो जाए, क्योंकि ये गृहस्थी भी हमने ही चूज करी है बेहोशी में,
हाँ जी।
है ना, तो उसे छोड़ भी नहीं सकते। हमारा बीजा हुआ है, अभी काटना तो पड़ेगा। तुम ध्यानी हो, बिल्कुल हो, तुम्हारी प्रीवियस जर्नीज में भी तुमने ध्यान किया है, ऑकल्ट बैकग्राउंड से ही हो, ऑकल्ट करो। और ये प्लेटफॉर्म बहुत ही पवित्र प्लेटफॉर्म है। और अगर तुम लॉ ऑफ अट्रैक्शन में करना चाहती हो तो उसके लिए भी मेरी एनर्जीज के थ्रू जो मैंने फील किया, तुम एलिजिबल हो,
Okay
नहीं तो मैं नहीं तो मैं लेती नहीं हूँ ऐसे बच्चों को। तो तुम्हारी एनर्जी जो है एलिजिबल है, तुम कर लोगी। ठीक है, बस उसके लिए थोड़ा ऐसे नियम तुम्हें एक्स्ट्रा करने पड़ेंगे, बहुत इजीली कर लोगी तुम। ठीक है।
okay ma'am, thank you ma'am. Actually बस मेरी ये जर्नी स्टार्ट हो रही थी तो मैं चाह रही थी कि मैं सही पाथ में हूँ या नहीं हूँ।
हाँ बिल्कुल हो, बिल्कुल हो, बस लगी रहो।
और मैं इसमें धीरे धीरे ही चलना चाहती हूँ कि मैं कुछ अचीव कर पाऊँ और आगे चल के मैं किसी की हेल्प कर पाऊँ।
कुआं, पानी की तलाश में अलग अलग जगह कुआं नहीं खोदना, एक ही जगह आराम आराम से लगी रहो, सब मिलेगा।
ओके मैम।
खजाना भी निकल सकता है उस कुएं की जगह, पानी की जगह। समझ रही हो?
हाँ जी मैम, हाँ जी।
चलिए बहुत बढ़िया। हाँ जी, प्रणाम।
Thank you.
धमिष्ठा कैसी है बेटा?
वाह माँ, आज बस बस आपने मुझे <laughs> ले लिया, वही बहुत है मेरे लिए।
<laughs>
माँ मैं मैं अभी तीन तारीख को वापस फिर से महाकाल जा रही हूँ।
बोलो बेटा।
तो मैंने तो मैं अगर कुछ वहाँ जा रही हूँ, ये द- दो महीने में दि- तो दूसरी बार जा रही हूँ, तो कुछ करने लायक हो तो आप जरूर मुझे बताइए।
बहुत बढ़िया। समर्पण, बस करके आना।
पर आप मुझे मत छोड़िएगा।
मैं कहाँ किसी को छोड़ती हूँ, आप लोग मुझे छोड़ने कहाँ देते हो, है ना?
नहीं, मैं सुनती हूँ ना कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन,
और जरा ऐसा फंसा दिया है मुझे <laughs> कि मैं कहीं किसी को नहीं छोड़ सकती। <laughs> अच्छा,
क्योंकि
और चौदह को लॉन्च हो रहा है, उससे पहले वेबिनार होंगे। चौदह तारीख वेबिनार सबके लिए होंगे, छोटी छोटी विधियां लॉ ऑफ अट्रैक्शन की, जो लोग नहीं भी, जिनको मैं सेलेक्ट करूंगी वो लोग भी सीख सकते हैं।
हम्म।
बहुत सारी तीन चार वेबिनार करेंगे अच्छे अच्छे, उसमें बहुत कुछ सीखेंगे। लॉ ऑफ अट्रैक्शन थोड़ा अलग तरीके से करेंगे इस बार।
पर मुझ पर मुझे मैम जरूर लेना, मुझे करना है आपसे। फिर आप कब करवाओगे मुझे?
हाँ, आप एलिजिबल हो धर्मिष्ठा, आप, आप एलिजिबल हो, हो। जी, हाँ,
ठीक है, ठीक है।
और मैम, मैम भी ना, मैम भी, मैम भी उधर जा रही हैं, मैम भी महाकाल के दर्शन पे फरवरी में ही जा रही हैं।
सब कुछ छोड़ दूंगी, आपको नहीं छोड़ू।
मैं जा रही हूँ पंद्रह तारीख को, मैं वहीं होंगी।
क्योंकि मैं भस्म आरती के लिए अभी पूरे फैमिली को लेके जा रही हूँ।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
तो मैंने, क्योंकि इतने रिचुअल्स मुझे नहीं पता है, मैं बेसिकली जैन फैमिली से हूँ, तो अगर कुछ करना है तो मैं वहां जा जा रही हूँ।
नहीं नहीं, कोई ऐसी बात नहीं, च- मतलब महाकाल पे हाँ, बस
जी, जिसको बुला लिया ना, बस वो चुना हुआ ही है।
<laughs> बस।
वहां कोई जा नहीं सकता, क्योंकि ये तो पक्का है कि आ, महाकाल के दर्शन वही कर पाता है जिसने वाकई में कुछ पुण्य कर्म किए हैं।
बिल्कुल।
और इस संसार में अगर आप आए हो और इस कलयुग में महाकाल के दर्शन हो गए, मतलब महाकाल है वो, सोचो काल का मतलब होता है समय,
हाँ।
समय।
ठीक है, जिनके, जिनको टाइम जिनके कंट्रोल में है, वक्त जिनके कंट्रोल में है, वो महाकाल है, कालों के काल महाकाल।
हाँ।
ओके,
वहां कोई रा, राजा जाके नहीं टिक सकता। और सोचो जिसको बुलाया है वो कितना बड़ा राजा होगा। वो अपने अपने चुने हुए रा, जितने राजा है ना उनको बुलाता है वो महाकाल, क्या आओ मेरे पास।
तो अगर आपने मानव शरीर धारण किया है और आपने महाकाल के दर्शन कर लिए, तो ये तो पक्का है कि किसी जर्नी में आपने कुछ अच्छे पुण्य कर्म किए हैं, तब आप महाकाल के दर्शन पहुंच पा रहे हो, वरना नहीं पहुंच पा सकते।
बिल्कुल बिल्कुल नहीं पहुंच सकते।
महाकाल सोचो ना, महाकाल मतलब जिनके, जिनकी मृत्यु, जिनका शनि, जिनका काल भी जिनके अधीन है, उनके दर्शन आप करने जा रहे हो। सोचो, मतलब टाइम से परे, मृत्यु कहते हैं ना, जन्म मृत्यु टाल है, उनसे परे उनसे मिलने जा रहे हो जिनको वो कंट्रोल करते हैं,
बिल्कुल। बिल्कुल।
हाँ,
उनसे मिलने जा रहे हो।
बस आपकी ब्लेसिंग्स रहे हम मुझ पर।
अच्छा, कल हम अ, वहाँ द- दतिया भी जा रहे हैं, वहाँ भी महायज्ञ हो रहा है। अगर किसी को अपने लिए कुछ भी पूजा करवानी है या कुछ भी है तो Dr.Nagesh से एक बार कांटेक्ट कर ले, उन्हें अपनी फोटो, रीजन और क्या कहते हैं अपना नाम और गोत्र सेंड कर दे। तो आप एक बार सर से बात कर लेना, ठीक है।
पर वो किसके लिए होती है माँ बगलामुखी की पूजा?
वो मल्टीपर्पज होती है, बेसिकली कोर्ट केसेस हो गए या फिर कोई ऊपरी चीज है या नेगेटिविटी है, कोई बीमार रह रहा है बहुत ज्यादा, या किसी को लगता है उन पे कोई तंत्र हुआ है, तो वो माँ बगलामुखी जो है, जब रावण को मारना था तो राम जी माँ बगलामुखी की पूजा करके निकले थे लंका के लिए।
अच्छा।
हाँ, तो शक्तिपीठ है वहां पे माई की, तो हम हमेशा जाते हैं। तो इस बार काफी बड़े लेवल पे हो रहा है और अगले तीन चार महीने अब ये होगा। तो एक बार आप सर, आप लोग सर से डिस्कस कर सकते हैं, क्योंकि कई बच्चों ने यहाँ पे क्वेश्चन लिखा है, तो डायरेक्टली आप सर से बात कर सकते हैं। ठीक है, हाँ जी, ठीक है धर्मिष्ठा, मैं सुरेश जी को लेकर, सुरेश जी यो- आ जाइए, अनम्यूट करो अपने आप को और आ जाओ।
हाँ हाँ माँ।
हाँ जी, नमस्कार।
नमस्कार सुरेश जी, बताइए।
बस आपका आशीर्वाद
मेरी ब्लेसिंग सब पे है, तभी तो मैं आई हूँ। <laughs>
बस कृपा।
सभी को मेरी तरफ से बहुत सारा प्रेम, बहुत सारा प्रेम। हाँ जी, हाँ हाँ, अरविंद आ जाओ बेटा।
चलो मैम, लास्ट क्वेश्चन है, हम आपको डिस्टर्ब नहीं करेंगे, डेफिनेटली नहीं करेंगे।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, बस मैं एक अरविंद का लास्ट क्वेश्चन लेती
समझा करो, ये तो बच्चे तो जुड़े रहेंगे आपसे ना, तो एक्सपेक्ट करते ही हैं कि भाई
हूँ। <laughs>
ठीक है, तो हम भी आपको देखते हुए कि भाई आपकी एनिवर्सरी है तो आप अपने फैमिली में टाइम दीजिए।
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, बिल्कुल। हाँ अरविंद अनम्यूट करके आ जाओ बेटा।
बिल्कुल। जय श्री कृष्ण मैम।
जय श्री कृष्णा सभी, जय श्री कृष्णा।
मुझे लाइफ से रिलेटेड क्वेश्चन पूछना है।
हाँ पूछिए।
मैम मुझे ये पूछना है मैम कि हम मतलब अपनी स्पिरिचुअल जर्नी में आगे कैसे बढ़े?
आगे कैसे बढ़े? इसका सवाल इस, इसका सवाल इसका सवाल पूछने की जरूरत नहीं है।
हाँ मतलब कंफ्यूजन।
अपने आप से ही सिर्फ ये पूछो कि मैं कौन हूँ, who am I. दिन रात पूछो अपने आप से, अपने आप रास्ता खुल जाएगा कि मैं कौन हूँ, मैं कौन हूँ, मैं कौन हूँ। जब खाली बैठे हो इस मंत्र का जाप करो, मैं कौन हूँ, मैं कौन हूँ, मैं कौन हूँ। कभी बोलोगे फिर बिना बोले दिमाग में चलेगा मैं कौन हूँ। एक दिन साक्षी हो जाओगे, अपने आप को ही देखोगे। तुम्हारी स्पिरिचुअल जर्नी वहीं शुरू हो जाएगी जिस दिन तुम अपने आप से प्रश्न पूछोगे मैं कौन हूँ। ठीक है। और अगर कर सकते हो तो अपनी श्वासों को देखना शुरू करो, भीतर आ रही श्वास और बाहर जा रही श्वास को देखो। स्पिरिचुअल जर्नी तभी शुरू हो जाती है जब आपके दिमाग में भाव आ गया कि कैसे करूं मैं इसे। जिस दिन वो प्रार्थना इतनी प्रबल हो जाएगी उस दिन साक्षात परमात्मा को भी आना पड़ेगा। लेकिन वो पर, वो जो प्रार्थना है वो उतनी स्ट्रांग नहीं है अभी, उसको स्ट्रांग बनाओ। ठीक है। वो जो प्रश्न है ना मैं कौन हूँ, उसको और भाव से अपने आप से पूछो कि कौन हूं मैं, यूनिवर्स से पूछो, जवाब मिलेगा। अपने सारे जन्म देख लोगे पिछले। और जुड़े रहो इस प्लेटफॉर्म से। रेकी लेवल वन का कोर्स करना जल्दी आएगा, ठीक है, अभी जल्दी लेके आएंगे उसको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट भी।
तो फ्री में कराते हैं उसको, कोई चार्ज
और सबसे लंबा कोर्स होता है, एक एक दो दो बजे तक लोग बैठे रहते हैं उसमें। ठीक है, चलिए सभी को मेरी तरफ से प्रणाम। सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अहोभाव astrogalaxy
चलो जी, आज का हमारा सेशन भी यहीं एंड होगा, क्योंकि मैंने जैसे बताया था कि हम फिर लेंगे आपके, मैं वहां से हो आऊँ तो नई एनर्जी के साथ आप सभी के क्वेश्चन आंसर लेंगे, फिर रीडिंग करेंगे और अ, फिर नई जर्नी स्टार्ट करते हैं।
हम्म।
ठीक है, क्योंकि हमें सुबह जल्दी निकलना है तो हमें सोना भी है फिर। ठीक, चलिए फिर सभी को जय श्री कृष्णा।
प्रणाम। जय श्री कृष्णा।
मैं सभी को अलाउ कर रहा हूँ जय श्री कृष्णा के लिए, और फिर हम जल्दी आपको एक दो दिन के अंदर ही आपको दोबारा से कनेक्ट करेंगे और फिर हम सभी के क्वेश्चन आंसर लेंगे जिसके भी रह गए हैं, सभी को हम कोई ना कोई ब्लेसिंग जरूर देंगे। तो आप सभी अनम्यूट कर सकते हैं मैम, आप भी अनम्यूट कर सकते हैं।
जय श्री कृष्णा सर, जय श्री कृष्णा माँ।
जय श्री कृष्णा
जय श्री कृष्णा सर।
जय श्री कृष्णा।
कृष्णा मैम, जय श्री
आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा।
जय श्री कृष्णा सर।
जय श्री कृष्णा। जय श्री कृष्णा सर, जय श्री कृष्णा।